आइए दोस्तों, अब जो है हम बिल्कुल लास्ट टॉपिक पे आ चुके हैं इस चैप्टर के, और ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा आपका। ये लास्ट टॉपिक है डब्ल्यू ए सी सी, ठीक है, weighted average cost of capital method, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और एग्ज़ाम में यही पॉइंट पे क्वेश्चन आने के चांसेस सबसे ज़्यादा होते हैं। इसका कारण ये रहता है कि ये डब्ल्यू ए सी सी कुछ मेथड वगैरह कुछ नहीं है। ये डब्ल्यू ए सी सी का मतलब होता है कि सारी जितनी भी अभी तक आप कैपिटल पढ़ चुके हैं, ठीक है, उसका मिक्स एक क्वेश्चन बना दिया जाए, ठीक है, और उसको वेट से इंटू कर दिया जाए, तो ये आपका बन जाता है W A C C method. अभी हम पढ़ेंगे, आपको समझ में आ जाएगा, और आपको वो भी समझ में आ जाएगा कि क्यों ये सबसे ज़्यादा इस पे क्वेश्चन आते हैं, क्योंकि यहाँ पे एग्जामिनर ये देखता है कि डब्ल्यू ए सी सी में अगर सारे पॉइंट कवर हो जाते हैं, ठीक है ना, पूरा चैप्टर ही अगर यहाँ पे एक क्वेश्चन में आ जाता है, तो क्यों ना वही क्वेश्चन पूछ लिया जाए, ताकि स्टूडेंट का यहाँ पे नॉलेज टेस्ट हो जाए कि कितने पॉइंट स्टूडेंट करके आए और कितने पॉइंट्स नहीं करके आए। ये आपको सब समझ में आ जाएगा। डब्ल्यू ए सी सी अभी देखेंगे। मैं पहले ही बता देता हूँ कि ये जो चैप्टर है वो सबसे ज़्यादा आसान है, सिर्फ फॉर्मूले याद रखने हैं, और फॉर्मूले भी अगर आप दो तीन बार रिपीट कर लेते हैं तो वैसे ही याद हो जाते हैं, इतने जो है हार्ड फॉर्मूले यहाँ पे नहीं है, ठीक है। चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं W A C C method. W A C C method के लिए मैंने कुछ स्टेप यहाँ पे ले रखे, ठीक है। एग्जाम टाइम पे बिल्कुल यही नोट्स आप ओपन करके बैठेंगे और इससे ही रिवीजन करेंगे, ठीक है, ताकि आपको जो है यहाँ पे फुल क्लैरिटी रहे। इस नोट्स को बनाने में बहुत ज़्यादा मतलब नॉलेज टेस्ट किया गया है, ठीक है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा टाइम भी दिया गया है कि इस तरीके से नोट्स बनाए गए कि सारे पॉइंट्स यहाँ पे कवर हो जाते हैं। इवन आपके पास्ट ईयर के जो R T P M T P है उसमें कुछ ऐसे अतरंगी क्वेश्चन हो उसके भी पॉइंट्स मैंने यहाँ पे कवर करके रखे। तो बिल्कुल एग्जाम टाइम पे यही नोट्स आप रिफ़र करेंगे और उसके बाद आई सी आई स्टडी मैट है और लेटेस्ट जो R T P M T P आएंगे आपके वो आपको जो है डिस्कस कर लेने हैं, मतलब कि देख लेने हैं और काम हो जाएगा आपका। W A C C method की डिस्कशन हम कर रहे थे। W A C C method में अगर आप देखें तो स्टेप वन मैंने कहा है कि सबसे पहले काम करिए, आप वेट दे दीजिए। कैसे देंगे अभी हम क्वेश्चन देखेंगे तब आपको समझ में आ जाएगा। आपको सिंपली वेट देना है सबसे पहले, स्टेप वन आपको वेट दे देना है। कैसे देना है अभी हम देखेंगे। सेकेंड स्टेप आपको कहा है कि सेकेंड स्टेप आप जितने भी फॉर्मूलाज अभी तक पढ़ चुके हैं, जितने भी कैपिटल्स पढ़ चुके हैं, ठीक है, उसके हिसाब से आपको Cost of Capital निकाल लेनी है। क्वेश्चन में आपको इक्विटी की इन्फॉर्मेशन देगा, डिबेंचर्स की इन्फॉर्मेशन देगा, प्रेफरेंस शेयर्स की इन्फॉर्मेशन देगा और उसके हिसाब से आपको जो है Cost of Capital निकाल लेना है। कैसे निकालना है अभी देखेंगे, क्वेश्चन हम देखेंगे, समझ में आ जाएगा। स्टेप थ्री तो कुछ है ही नहीं। स्टेप थ्री ये कहता है कि आप एक काम करिए, स्टेप वन जो निकाला इंटू करिए स्टेप टू, ठीक है, और उसका जो भी टोटल आएगा वही आपका weighted average cost of capital निकल के आ जाएगा। अब इसे समझते हैं कि इसका मतलब क्या होता है और क्या है ये weighted average cost of capital. आइए यहाँ पे मैं आपके सामने यहाँ पे लिख रहा हूँ weighted average cost of capital को हम यहाँ पे समझ लेते हैं ताकि हमें कोई दिक्कत ना आ पाए, ठीक है।
W C C method के लिए आपके सामने मैं एक क्वेश्चन लेता हूँ, सिंपल सा क्वेश्चन, ठीक है। लेकिन ध्यान रहे यहाँ पे जो मैं क्वेश्चन लेता हूँ वो सिंपली एग्जाम्पल नहीं होते, वो कहीं ना कहीं आपके आई सी आई स्टडी में से लिंक जो क्वेश्चन होते हैं या फिर पास्ट ईयर क्वेश्चन होते हैं वही मैं यहाँ पे डिस्कस करता हूँ, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को भी आप इग्नोर ना करिएगा, ठीक है। जो भी मैं एग्जाम्पल लेता हूँ वो ऐसे ही नहीं लेता हूँ, वही क्वेश्चन जो है आपको कहीं ना कहीं स्टडी मैट में या फिर R T P M T P में या फिर पास्ट क्वेश्चन पेपर में देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बिल्कुल आपका टाइम वेस्ट नहीं होता, वही क्वेश्चन लिए जाते हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैं क्वेश्चन एक ऐड करता हूँ, ये देखिए आपके सामने मैंने एक क्वेश्चन यहाँ पे ऐड कर दिया। आप देखिए यहाँ पे सबसे पहले क्या कहता है क्वेश्चन। क्वेश्चन में यहाँ पे कहा गया है कि कंपनी है, ठीक है, इनके पास में कुछ फॉलोइंग कैपिटल्स आपको दे रखी, कैपिटल की इन्फॉर्मेशन दे रहा है। सबसे पहले आपको कहता है कि इक्विटी शेयर्स इनके पास में है एक लाख, ठीक है, एक लाख रुपए के इक्विटी शेयर्स है। प्रेफरेंस शेयर्स की बात करें तो प्रेफरेंस शेयर्स दो लाख रुपए के पड़े हुए और डिबेंचर्स जो है वो चार लाख रुपए के, और कुल मिला के जो टोटल है आपके पास में वो बन जाता है सेवन लाख, ठीक है। तो टोटल यहाँ पे कितना बन जाता है, सेवन लाख रुपीज़ का टोटल यहाँ पे कैपिटल बन जाता है, जिसमें इक्विटी, प्रेफरेंस और डिबेंचर्स इनके पास में है, ठीक है। तो ये कंपनी के पास में टोटल तीन तरीके की कैपिटल्स पड़ी हुई है। और नीचे क्या इन्फॉर्मेशन दे रहा है, नीचे इन्फॉर्मेशन दे रहा है कि cost of capital of above capital, ठीक है, मतलब कि ये अबो मतलब कि ये जो सारी चीज़ें है, इक्विटी है, प्रेफरेंस है और डिबेंचर्स है, इनकी Cost of capital निकाल के खुद ही क्वेश्चन ने दे रखी है। देखिए मोस्टली क्वेश्चन अगर पाँच नंबर का पूछना है तो कुछ इस तरीके से पूछेगा कि जहाँ पे Cost of capital आपको खुद से दे रखा है, राइट। लेकिन दस नंबर का क्वेश्चन पूछना है तो वहाँ पे आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन देगा, उनके परसेंटेज देगा, जैसे कि प्रेफरेंसेस दस परसेंट वाले, डिबेंचर पाँच परसेंट वाले हैं, और उसके बाद कुछ इन्फॉर्मेशन और देगा जिससे आप फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर पाए, राइट। तो वैल्यू पुट करके आपको जो है क्या करना पड़ेगा, खुद से ये कैपिटल निकालनी पड़ेगी, ये खुद से आपको कैपिटल निकालनी पड़ेगी। लेकिन ये पाँच नंबर का क्वेश्चन है मान लेते हैं, ठीक है। इसके बाद दस नंबर वाले भी क्वेश्चन हम देखेंगे, बहुत ज़्यादा आसान रहते हैं, इसमें कोई डिफरेंट यहाँ पे डिफ़िकल्टीज नहीं देखने को मिलती, राइट। तो सबसे पहले ये क्वेश्चन देखते हैं, उसके बाद धीरे धीरे हम स्टेज बढ़ाते जाएंगे। तो यहाँ पे कहा गया है कि आपको ये कैपिटल दे रखी है और कंप्यूट करिए W A C C, weighted average cost of capital के हिसाब से आपको कंप्यूटेशन करनी है। तो आइए इसे सॉल्व करते हैं, देख लेते हैं कि हम क्या इसे सॉल्व कर पाते हैं इतना कॉन्सेप्ट पढ़ने के बाद। तो आइए देख लेते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पे स्टेप वाइज हम काम करेंगे, ठीक है, स्टेप वाइज। सबसे पहले मुझे बताइए कि क्या कहा गया था हमारे स्टेप में। स्टेप में यहाँ पे कहता है कि डब्ल्यू ए सी सी को सोल्व करना चाहते हैं तो स्टेप वन कहता है कि आप सबसे पहले काम करिए, वेट दे दीजिए, ठीक है, वेट दे देना है। अब यहाँ पे देखते हैं कि वेट किस तरीके से दिए जाते हैं। देखिए यहाँ पे सबसे पहले सबसे पहले तो आप हेडिंग देंगे कंप्यूटेशन, ठीक है, computation of W A C C weighted average cost of capital, full form लिखेंगे, ठीक है। एग्जाम में कभी भी आप शॉर्ट फॉर्म नहीं लिखेंगे, मैंने यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म लिखा है आपका टाइम बचाने के लिए, ठीक है। तो computation of Computation of W C ठीक है, weighted average cost of capital, ये हेडिंग देंगे। इसके बाद आप कुछ यहाँ पे फॉर्मेट बनाएंगे, बिल्कुल इसी तरीके का फॉर्मेट बनाएंगे जो मैं आपको बता रहा हूँ। ये फॉर्मेट फिक्स रहेगा, ठीक है। डब्ल्यू एस सी का क्वेश्चन आएगा, ये फॉर्मेट फिक्स रहेगा, कुछ इस तरीके से बनाना है आपको यहाँ पे। ये कुछ इस तरीके से फॉर्मेट बनाना होता है। यहाँ पे मैं आपको अभी एक्सप्लेन करता हूँ, एक बार मैं ज़रा फॉर्मेट क्रिएट कर दूँ। ये लीजिए, आपके सामने मैंने ये फॉर्मेट बना दिया। अब देखिए, सबसे पहले तो हम स्टेप लिख देते हैं, कौन कौन से स्टेप कौन सा बनेगा। सबसे पहला स्टेप ये कहता है कि वेट निकालना है। स्टेप वन यहाँ पे है, देखिए ये रहा आपका स्टेप वन, ठीक है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये आपका स्टेप वन है, ठीक है। ये स्टेप वन वेट निकालने के लिए कॉलम हमने बना रखा है, कैसे निकालेंगे अभी देखते हैं। इसके बाद स्टेप टू क्या कहता था, कहता था कि Cost of Capital आपको यहाँ पे निकाल के लिख देना है, ठीक है। वन बाई वन सारी कैपिटल निकालनी है, Cost of Capital, जो कि इस बार तो क्वेश्चन ने दे रखा है, कई बार नहीं भी देता है तो हमको यहाँ पे निकालना होता है with the help of formula या फिर Y T M method. Y T M method हमने एक्सप्लेन नहीं किया है, लेकिन अभी करूँगा, कोई दिक्कत नहीं है। अभी हमने फॉर्मूला पढ़े है, उसके हिसाब से हमें Cost of Capital निकालनी होती है, लेकिन क्वेश्चन में इस बार यहाँ पे दे रखा है, ठीक है। तो उसके लिए देख लीजिए मैंने कॉलम बना रखा है, यहाँ पे ये आपका स्टेप टू बन जाएगा, ठीक है, स्टेप टू। इसके बाद ये कहता है स्टेप नंबर थ्री, स्टेप वन और टू का मल्टीप्लाई करिए, उसका जो टोटल आएगा वो डब्ल्यू एस सी सी है। तो देखिए मैंने ये स्टेप थ्री यहाँ पे बना रखा है, ठीक है, ये स्टेप थ्री। स्टेप थ्री क्या है सर? स्टेप थ्री ये वन और टू का मल्टीप्लाई करके यहाँ पे लिखते जाएंगे और लास्ट में जो यहाँ पे इसका टोटल आएगा वही क्या बन जाएगा, वही डब्ल्यू एस सी सी बन जाएगा, weighted average cost of capital, ठीक है। आइए एक एक करके डिस्कस करते हैं हम यहाँ पे कि क्या मतलब होता है, किस तरीके से होता है। क्वेश्चन में सबसे पहले आपको वेट निकालना है, ठीक है। स्टेप वन तो हमारा वेट ही था। अब वेट कैसे निकालना होता है, देखिए वेट होता है बेस्ड ऑन अमाउंट, जो अमाउंट आपको क्वेश्चन में देता है, ठीक है, उसके हिसाब से वेट निकालना होता है। सबसे पहले आपको जो है क्या करना है, डब्ल्यू एस सी सी का फॉर्मेट लिखा है, ठीक है। क्वेश्चन में जो इन्फॉर्मेशन गिवन है अमाउंट और शेयर कैपिटल, ठीक है, वो आपको कॉपी पेस्ट कर देना है। जैसे कि यहाँ पे देखिए मैंने कैपिटल का कॉलम बनाया है, तो कंपनी के पास कौन कौन सी कैपिटल है, तो तीन तरीके की कैपिटल है। एक इक्विटी शेयर्स है, ठीक है, इक्विटी शेयर्स, दूसरे प्रेफरेंस शेयर्स है, ठीक है, प्रेफरेंस शेयर्स, ठीक है, और तीसरा डिबेंचर है, बस इतनी ही कैपिटल है, जितना है वो उतना लिखेंगे, ठीक है। फॉर एग्जांपल रिटेन अर्निंग होती तो वो भी यहाँ पे लिख देते, राइट। ऐसे क्वेश्चन भी देखेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने कैपिटल जो है वो कैपिटल कॉलम में लिख दिया, अमाउंट का कॉलम में अमाउंट लिख देंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन में ऑलरेडी आपको गिवन होता है, राइट। ये क्वेश्चन में आपको गिवन होता है, क्वेश्चन हम देखेंगे आपको समझ में आ जाएगा। ये क्वेश्चन में आपको गिवन है, इतना समझ के चलिए। तो कैपिटल का नाम गिवन है, कैपिटल की अमाउंट गिवन है, सिंपली हमें कॉपी पेस्ट करना है। तो यहाँ पे वन लाख है, ठीक है। इसके बाद प्रेफरेंस शेयर्स कितने हैं, टू लाख के, तो यहाँ पे प्रेफरेंस शेयर्स के सामने लिख देते हैं टू लाख, राइट। और डिबेंचर्स कितने के हैं, फोर लाख, तो डिबेंचर्स हमने लिख दिया फोर लाख, ठीक है। और आपका यहाँ पे इसका टोटल जो है वो कितना बनता है, सिक्स और सेवन लाख, ठीक है। तो यहाँ पे सेवन लाख रुपीज़ आपका जो है यहाँ पे टोटल बनता है, ठीक है। अमाउंट इन रुपीज़ है ये, ओके। अब स्टेप वन हम स्टार्ट करते हैं। ये तो हमें कॉपी पेस्ट करना था, अब यहाँ पे मेन सॉल्यूशन स्टार्ट हो रहा है। कैसे करना है ये सॉल्यूशन, तो बहुत ज़्यादा सिंपल है। देखिए वेट कैसे देना होता है, वेट अमाउंट के बेस पे देना होता है। मतलब कि टोटल सात लाख की कैपिटल है, टोटल सात लाख की कैपिटल है, सात लाख की कैपिटल में से एक लाख जो है वो इक्विटी है, ठीक है। तो इसमें कैलकुलेशन कैसे करना होता है, बहुत ज़्यादा सिंपल है। वेट आपको सिंपली इसके हिसाब से देना होता है, one lakh divide by seven lakh, मतलब कि जो इक्विटी का अमाउंट है, मतलब कि जो पर्टिकुलर कैपिटल का जो अमाउंट है डिवाइड बाई टोटल करना है, ठीक है। तो वेट कैसे निकालना है, वेट हमें यहाँ पे निकालना है, यहाँ पे वर्किंग नोट दिखा है, ठीक है, वर्किंग नोट। तो यहाँ पे वेट कैसे निकालना है, वेट हमें बहुत ज़्यादा सिंपल है। वेट का यहाँ पे फॉर्मूला होता है, ठीक है। वेट का फॉर्मूला याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा सिंपल सी कैलकुलेशन है, हमें सिंपली कैलकुलेशन दिखानी होती है, फॉर्मूला नहीं। फॉर्मूला मैं आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए दिखा रहा हूँ, ठीक है, कि total of amount of amount divide by करना है, डिवाइड बाय आपको करना है यहाँ पे amount of capital for which weight is required. जिसके लिए आपको वेट निकालना है उस कैपिटल की अमाउंट लीजिए, ठीक है। और यहाँ पे टोटल आपको जो है डिवाइड बाय करना था, एक मिनट। देखिए वेट का फॉर्मूला रहेगा कि जिस भी कैपिटल का वेट निकालना चाहते हैं उस कैपिटल की अमाउंट लीजिए, डिवाइड बाय टोटल अमाउंट, ठीक है। जैसे कि हम यहाँ पे निकाले इक्विटी शेयर्स के लिए, तो इक्विटी शेयर्स का यहाँ पे अमाउंट बताइए कितना है सर, वन लाख है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे वन लाख, ठीक है, डिवाइड बाई क्या करना है, टोटल, ठीक है। यहाँ पे देखिए amount of capital for which weight is required, तो यहाँ पे हमें इक्विटी के लिए वेट निकालना है, तो उसका जो अमाउंट है डिवाइड बाई टोटल करेंगे, डिवाइड बाई टोटल मतलब कि सेवन लाख, ठीक है, ये चीज़ आपके पास में आ गई। तो यहाँ पे कितना वेट निकल के आएंगे हम लिखेंगे। इसके बाद अगर प्रेफरेंस शेयर्स के लिए निकालना है वेट, तो बताइए preference shares amount of capital for which weight is required, तो प्रेफरेंस शेयर्स के लिए निकालना है तो उसका जो अमाउंट है वो लिखिए। ओके, टू लाख रुपीज़ यहाँ पे लिख दिया, डिवाइड बाई टोटल अमाउंट, ठीक है, सेवन लाख रुपीज़। ओके, इसका आंसर निकलेंगे। इसके बाद यहाँ पे इसके लिए निकालना है डिबेंचर्स के लिए, तो जो अमाउंट है डिवाइड बाई टोटल, बिल्कुल सिंपल है। यहाँ पे सिंपली ये बचपन में करके आते थे हम वेट निकालना, ठीक है, ये चीज़ हम बचपन में पढ़ के आते, फिर भी मैंने यहाँ पे आपको जो है अच्छे से बता दिया है। और एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, ये आपको एग्जाम में नहीं लिखना है, ठीक है, इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है, ये आपको फॉर्मूला लिखने की ज़रूरत नहीं, मैं सिंपली यहाँ पे बताने के लिए। एग्जाम में सिंपली आपको इतना लिखना है, ये कैसे वेट निकाल रहे हो, तो one lakh divide by seven lakh, यहाँ पे two lakh divide by seven lakh, और यहाँ पे डिबेंचर्स, राइट। ये बस चीज़ आपको लिखते जाना है और काम ख़त्म। ओके, इतनी चीज़ें आपको लिखनी है, तो बहुत ज़्यादा आसान हो गया, ठीक है। वेट निकालना आपको समझ में आया, amount divide by total, amount divide by total, amount divide by total. तो यहाँ पे हम सिंपली वेट निकाल लेते हैं। तो पहला है one lakh divide by seven lakh, ठीक है, तो वन बाई सेवन, ये आपका आंसर आएगा ज़ीरो पॉइंट, यहाँ पे पेन चेंज कर लेते हैं, ये आपका आएगा zero point one four two eight, ठीक है, तो zero point one four two eight, right, ये आपका आ जाएगा zero point one four two eight. यहाँ पे वेट कितना आएगा, तो two by seven, two divide by seven मतलब कि zero point two eight five seven, ठीक है, zero point two eight five seven, ठीक है, ये चीज़ आपके पास में आ रही है। इसके बाद यहाँ पे थर्ड की बात करें तो four lakh divide by seven, ठीक है, तो seven lakh, four lakh divide by seven lakh, तो यहाँ पे आपका आंसर आ रहा है zero point five seven one four, ठीक है, फाइव सेवन वन फोर, ठीक है, तो ये चीज़ आपके पास में आ जाती है, राइट। और आप देखेंगे कि वेट का टोटल जो है वो ऑलवेज कितना होता है, वन होता है, ठीक है, ये आपको पता ही होगा, ठीक है। सीधी सी बात है, अब सेवन लाख का यहाँ पे डिवीजन हो रहा है one lakh, two lakh, four lakh, और उसके हिसाब से वेट निकालने हैं, तो ऑब्वियसली वेट का टोटल तो ऑलवेज वन ही आता है, ठीक है, ये तो आपको वैसे भी पता है, तो यहाँ पे तो सिंपली मैंने बता दिया है, राइट। अब सबसे पहला स्टेप तो हमने कर दिया भाई कि वेट निकालना था, वेट हो गया, चलो स्टेप वन तो कंप्लीट। स्टेप टू क्या है, कहता है कि Cost of Capital निकालिए और उसे रख दीजिए, ठीक है। तो Cost of Capital निकालने की ज़रूरत नहीं, इस बार क्वेश्चन ने खुद ही दे रखा है, टेन परसेंट है, इलेवन परसेंट और सिक्स परसेंट है, तो यहाँ पे लिख देते हैं।
ठीक है। तो यहाँ पे इक्विटी कितना है, टेन परसेंट है। टेन परसेंट मतलब कि पॉइंट वन लिख सकता हूँ, ज़ीरो पॉइंट वन, ठीक है, या फिर टेन परसेंट भी लिख सकते हैं, लेकिन मल्टीप्लाई करना होगा तो यहाँ पे पॉइंट में ही लिखे तो बहुत ज़्यादा बेहतर रहता है, राइट। इसके बाद इलेवन परसेंट मतलब कि इलेवन डिवाइड बाई हंड्रेड मतलब कि zero point eleven, right, zero point one one. इसके बाद यहाँ पे सिक्स परसेंट है मतलब कि zero point zero six, zero point zero six. ये स्टेप टू भी हमारा कंप्लीट हो गया। अब स्टेप थ्री बताइए। स्टेप थ्री कहता है कुछ भी नहीं है, स्टेप वन और टू का मल्टीप्लाई करिए, जो भी अमाउंट आए उसका टोटल ले लीजिए, वही आपका डब्ल्यू ए सी सी है, वही आपका डब्ल्यू ए सी सी है। तो सिंपली हमें क्या करना है, स्टेप वन और स्टेप टू का मल्टीप्लाई करना है और जो भी आंसर आया यो यहाँ पे लिखते जाएंगे और सबका टोटल जो है यहाँ पे आएगा वही डब्ल्यू ए सी सी है, काम खत्म, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपली करते चलते हैं, zero point fourteen twenty eight है इंटू पॉइंट वन, तो ये आंसर आ रहा है zero point zero one four two eight, ठीक है, ये चीज़ आपके पास में आ जाती है। इसके बाद यहाँ पे zero point one one into zero point two eight five seven, ठीक है, तो यहाँ पे आपका आंसर आ रहा है zero point zero three one four two seven, right, यही आपका आंसर आ रहा है, ओके। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, zero point zero six into zero point five seven one four, ठीक है, तो यहाँ पे आपका आंसर आएगा zero point zero three four two eight four, ठीक है, ये चीज़ आपके पास में आ जाती है। बस इसका टोटल ले लीजिए, काम ख़त्म हो जाएगा, ठीक है, इसका टोटल ले लीजिए, काम ख़त्म हो जाएगा। इसका टोटल मुझे बता दीजिए आपके पास में कितना आ रहा है, आपका इसका टोटल आ जाएगा zero point zero seven nine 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 one, ठीक है। पॉइंट के बाद सिर्फ और सिर्फ चार डिजिट लेना होता है, मैंने ज़्यादा ले लिया, ठीक है। पॉइंट के बाद रिक्वायर कितना होता है, चार डिजिट, आप चार डिजिट लीजिए, काम खत्म, ठीक है। तो यहाँ पे ये सॉल्व करने के बाद ये क्या आ गया आपका डब्ल्यू ए सी सी। लेकिन क्वेश्चन जब आपका पूछा जाए एग्जाम में डब्ल्यू ए सी सी का क्वेश्चन ख़त्म करिए, राइट, तो आप डायरेक्टली ऐसे यहाँ पे नहीं कहेंगे कि ये लीजिए आपका आंसर, आप यहाँ पे प्रॉपर वे में लिख के आएंगे। यहाँ पे नीचे कैसे लिखना है, यहाँ पे आपको लिखना है कि W A C C weighted, full form लिखेंगे, ठीक है, फुल फॉर्म लिखेंगे W A C C weighted average cost of capital of जो भी कंपनी का नाम दिया होगा, ठीक है, ऑफ कंपनी, ठीक है, is zero point zero seven nine nine, ठीक है जी। पॉइंट के बाद चार डिजिट लीजिए, मोर देन सफिशिएंट। यहाँ पे लिख के आएंगे, पॉइंट में भी लिखेंगे और परसेंटेज में भी लिखेंगे, इंटू हंड्रेड करेंगे तो परसेंटेज आ जाएगा, तो ये आपका बन जाएगा seven point nine nine percentage, right. इसे हम एट परसेंट भी लिख सकते हैं, ठीक है, एट परसेंट भी लिख सकते हैं, राउंड फिगर आपके पास में एट परसेंट। तो यहाँ पे ये चीज़ आप इस तरीके से लिख के आएंगे सॉल्यूशन में। तो ये चीज़ आपका यूनिक प्रेजेंटेशन होगा, ये चीज़ आप ऑलवेज लिखेंगे क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद, ये चीज़ आप भूलेंगे नहीं, राइट। ये चीज़ आपको कंपलसरी लिखना ही लिखना होगा, ओके।
तो आपका यूनिक प्रेजेंटेशन रहेगा। बेसिकली आपका आंसर तो यहाँ पे आ गया है, लेकिन ये आप लिखेंगे तो बेहतर आपका प्रेजेंटेशन मेंटेन होगा, ठीक है। तो इतना सिंपल होता है weighted average cost of capital. जो यहाँ पे पढ़ के आ रहे हैं वही है, यहाँ पे कुछ मुझे नया नहीं पढ़ाना है, बस मैंने आपको एक तीन स्टेप में जो है आपको कैलकुलेशन बता दिए, वही करना है। फिर से एक बार डिस्कस कर लेते हैं। कुछ क्वेश्चन इस तरीके से आपको गिवन होता है जिसमें आपको अमाउंट गिवन होती है, कैपिटल का नेम गिवन होता है और अमाउंट, ठीक है, कैपिटल का नेम और अमाउंट गिवन होती है। उसके बाद या तो आपको cost of capital directly given होगा, पाँच नंबर का चार नंबर का क्वेश्चन पूछना है तो ऐसे गिवन होगा, लेकिन अगर आपको दस नंबर का क्वेश्चन पूछना है तो इससे रिलेटेड वो क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन देगा और इन्फॉर्मेशन को आपको कलेक्ट करके सिंपली Cost Of Capital निकालना है, जो अभी तक हम सारा का सारा पढ़ चुके हैं। डिबेंचर्स, तो डिबेंचर्स में दो फॉर्मूले होते हैं, ठीक है, रिडीमेबल इरिडीमेबल, उसके हिसाब से Cost Of Capital निकाल सकते हैं। प्रेफरेंस शेयर्स तो उसमें भी दो होते हैं, इक्विटी तो उसमें पाँच होते हैं, तो ये सारी चीज़ें होती हैं, राइट। तो ये आपका जो है एक तरीके से हमें इस तरीके से Cost Of Capital निकाल लेना है, राइट। अब फॉर्मेट हमारा कुछ इस तरीके से होगा, कैपिटल का कॉलम, अमाउंट का कॉलम, वेट का कॉलम, Cost Of Capital और डब्ल्यू एस सी सी का कॉलम, ठीक है। डब्ल्यू एस सी सी में ध्यान रहे सर, आप कभी भी शॉर्ट फॉर्म यूज़ नहीं करेंगे, फुल फॉर्म ही लिखेंगे, weighted average cost of capital, okay. अब यहाँ पे कैपिटल का नाम लिखेंगे, क्वेश्चन में गिवन होगा, वही कैपिटल का नाम आपको यहाँ पे कॉपी पेस्ट करना है, राइट। अमाउंट भी कॉपी पेस्ट करना है, अब क्वेश्चन में गिवन होगा। सबसे पहली दो कॉलम हमने कॉपी पेस्ट कर दी और इसी सेकंड कॉलम पे बेस पे हम वेट निकाल लेंगे, ठीक है। तो वेट का स्टेप वन हमारा जो सॉल्यूशन स्टार्ट होता है यहाँ से होता है, ये तो कॉपी पेस्ट ही करना था, कॉपी पेस्ट किया, स्टेप वन हमने फाइंड आउट कर लिया वेट। वेट कैसे निकलता है, सीधी सी बात है, जिस भी इक्विटी या फिर प्रेफरेंस कैपिटल, जो भी कैपिटल है उसका वेट निकालना है, उसका अमाउंट लीजिए और डिवाइड बाई टोटल कीजिए, अमाउंट लीजिए डिवाइड बाई टोटल कीजिए। जैसे कि यहाँ पे one lakh divide by seven किया, two lakh divide by seven किया, four lakh divide by seven किया, तो वेट निकल आएगा। अब वेट निकल आएगा, लिख लो, काम खत्म करो। इसके बाद सेकंड स्टेप क्या है, Cost Of Capital निकालिए। या तो क्वेश्चन में गिवन है तो कॉपी पेस्ट कीजिए, अगर नहीं गिवन है तो कैलकुलेशन कीजिए और यहाँ पे कैलकुलेशन करके यहाँ पे Cost Of Capital लीजिए, ठीक है। और स्टेप थ्री क्या है, सिंपल सी बात है, step one into step two करिए, step one into step two, ठीक है। तो यहाँ पे आपका आंसर आ जाएगा, मतलब कि cost of capital into weight, cost of capital into weight आपके सामने आंसर आ जाएगा। इसका जो टोटल है वही आपका क्या है, डब्ल्यू एस सी सी। और लास्ट में ये हम यूनिक प्रेजेंटेशन दे के आएंगे कि W C C of the company जो है वो आपका इतना बनता है, एंड आप परसेंटेज में चाहते हैं तो ये परसेंटेज में हमने अमाउंट दे रखा है, ठीक है। इस तरीके से सॉल्यूशन होता है, बहुत ज़्यादा आसान होता है ये weighted average cost of capital. बस अभी तक आप जितना पढ़ चुके हैं अगर वो आपको आता है तो weighted average cost of capital कुछ भी नहीं है, ठीक है। आइए मैं इस पर कुछ क्वेश्चन डिस्कस करता हूँ ताकि आपको मोर ज़्यादा बेहतर क्वालिटी मिल जाए।
देखिए आपके सामने यहाँ पे एक क्वेश्चन दिख रहा है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर ये सिक्सटीन, ठीक है, ये सिक्सटीन क्वेश्चन नंबर जो है मैंने अभी अभी जो मैंने क्वेश्चंस यहाँ पे आपके सामने डिस्कस किया, राइट, वही क्वेश्चन है। मैंने तो इससे आपको जो है थोड़ा सा हार्ड क्वेश्चन करवाया क्योंकि वहाँ पे मैंने तीन कैपिटल ली थी, यहाँ पे तो दो ही कैपिटल के बारे में बात कर रहा है। और कॉस्ट ऑफ इक्विटी आपको देखिए यहाँ पे डायरेक्टली गिवन है, कॉस्ट ऑफ इक्विटी और यहाँ पे कॉस्ट ऑफ रिटेन अर्निंग की दोनों चीज़ें आपको गिवन है, राइट। तो यहाँ पे दोनों चीज़ें आपको गिवन है, उनकी अमाउंट दे रहा है, ठीक है, और आपको सिंपली क्या करना है, ये हमारा जो कॉलम था, ठीक है, कैपिटल कॉलम, उसके बाद हम क्या करते थे सर, अमाउंट कॉलम बनाते थे, राइट। तो हमारा वही जो फॉर्मेट है वो ही आप फॉलो करेंगे, यहाँ पे कोई और फॉर्मेट फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है। हमारा जो फॉर्मेट है वही आप फॉलो करेंगे, कैपिटल का कॉलम, अमाउंट का कॉलम, वेट का कॉलम, कॉस्ट ऑफ कैपिटल और weighted average cost of capital, ये आप करेंगे, आपके सामने आंसर आ जाएगा। तो ये आपके लिए एक तरीके से होमवर्क में रहेगा, आप इसका स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो और या तो आपके पास में ये बुक है तो फिर आप ये सोल्व कर सकते हैं, राइट। तो इसे सोल्व करिए, बहुत ही आसान सा ये क्वेश्चन है। मैंने पहले ही बताया था कि जो मैं एग्जांपल आपको यहाँ पे पढ़ाता हूँ, राइट, वो तो कहीं ना कहीं या तो आपके आईसी मॉड्यूल से लिंक करता है या तो फिर आपके जो है पास्ट ईयर एग्जाम का क्वेश्चन हो सकता है, राइट। ऐसे ही क्वेश्चन हम यहाँ पे नहीं लेते हैं, जो मेन क्वेश्चन होते हैं वही से बेस्ड यहाँ पे क्वेश्चन आपको पढ़ाए जाते हैं। तो देख लीजिए आपको आपके सामने यहाँ पे प्रूफ है, इस तरीके का क्वेश्चन यहाँ पे डायरेक्टली आपको आईसीएम मॉड्यूल में देखने को मिल रहा है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद आप आ जाइए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ये सेवनटीन अभी नहीं करेंगे, सेवनटीन के लिए मुझे वाई टी एम मेथड आपको पढ़ाना है, उसके बाद ही पढ़ाएंगे। अच्छा, एक और चीज़ मुझे यहाँ पे मैं पहले ही बता देता हूँ, यहाँ पे कोई दिक्कत ना आए फिर। आपको यहाँ पे मार्जिनल कॉस्ट ऑफ कैपिटल पढ़ाया जाता है। क्वेश्चन में यहाँ पे मार्जिनल कॉस्ट ऑफ कैपिटल पूछा जाता है, जैसे कि यहाँ पे आपके सामने ये क्वेश्चन है, तो क्वेश्चन में आपको कहा जाता है कि मार्जिनल कॉस्ट ऑफ कैपिटल निकालिए, तो वो weighted average cost of capital ही है, ठीक है, बिल्कुल सेम कैलकुलेशन करनी है, बस जहाँ पे weighted average cost of capital लिखते हैं, जैसे कि यहाँ पे हमने सॉल्यूशन में लिखा ये आपका weighted average cost of capital, वहाँ पे आप नाम दे देना marginal cost of capital, right. यहाँ पे भी मार्जिनल, जहाँ पे weighted average cost of capital है वहाँ पे नाम चेंज कर देना मार्जिनल कॉस्ट ऑफ कैपिटल, बिल्कुल सेम है, बाकी कुछ चेंजेस नहीं है, बस नाम अलग है, राइट। तो हमारा प्रैक्टिकल क्वेश्चन के बेस पे ये कोई डिफरेंस नहीं बनेगा, इसमें कोई डिफरेंस नहीं होगा, सिंपली आपको वही चीज़ें लेते जाना है, ठीक है। आइए वही क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं यहाँ पे हम और पता लगा लेते हैं कि क्या ये सेम चीज़ है या फिर नहीं, राइट। देखिए कहता है कि आपके पास में क्वेश्चन है, क्वेश्चन में आपको इन्फॉर्मेशन देता है कि कोई एबीसी लिमिटेड कंपनी है, राइट, और यहाँ पे कहता है इनका capital structure वो आपके सामने दे रहा है। ओके जी, बिल्कुल हमारे हमने जो अभी अभी क्वेश्चन लिया उसी तरीके से ये चीज़ें बात कर रहा है, राइट। हमने अभी अभी एग्जांपल जो लिया बिल्कुल उसी तरीके से बात कर रहा है। यहाँ पे फॉलोइंग कैपिटल कुछ देता है, कैपिटल की इन्फॉर्मेशन दे रहा है। तो यहाँ पे देखते हैं कहता है कि यहाँ पे आपको कहा है कि फोर्टीन परसेंट इनके पास में डिबेंचर्स है, ठीक है, फोर्टीन परसेंट डिबेंचर्स है इनके पास में थर्टी थाउजेंड रुपीज़ के। इसके बाद यहाँ पे प्रेफरेंस शेयर्स है इनके पास में, ठीक है, टेन थाउजेंड रुपीज़ के प्रेफरेंस शेयर्स है और इक्विटी शेयर्स भी इनके पास में अवेलेबल है, ठीक है, इक्विटी शेयर्स भी अवेलेबल है वन लाख सिक्सटी थाउजेंड और टोटल मिला के यहाँ पे टू लाख हो जाता है इनका टोटल। ओके जी, हमें कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। इसके बाद आगे बात करता है कि कंपनी शेयर हैज़ मार्केट, यहाँ पे हम बात करें कंपनी शेयर हैज़, कहाँ चला गया हाईलाइटर, हाँ ये रहा, company share has a market price कितनी है ट्वेंटी थ्री पॉइंट सिक्सटी, ठीक है, तो ट्वेंटी थ्री रुपीज़ और सिक्सटी पैसा आपका जो है यहाँ पे मार्केट प्राइस रहेगा, ठीक है। और नेक्स्ट ईयर डिविडेंड जो है, ठीक है, नेक्स्ट ईयर का डिविडेंड है। अब आपको यहाँ पे डिविडेंड से रिलेटेड सारे कौन से पढ़ा चुका हूँ। नेक्स्ट ईयर का डिविडेंड जो है वो फिफ्टी परसेंट है टू थाउजेंड ट्वेंटी टू के ई पी एस के, ठीक है। तो टू थाउजेंड ट्वेंटी टू का जो ई पी एस रहेगा उसका फिफ्टी परसेंट कर दोगे तो नेक्स्ट ईयर का डिविडेंड आ जाएगा। अब मैं आपको यहाँ पे वापस से जो है, वापस से जो है यहाँ पे आ, मैं याद करवा दूँ कि डिविडेंड से रिलेटेड मैंने कौन से पढ़ाया था कि एक होता है आपका, एक होता है डी वन होता है, एक होता है डी ज़ीरो। डी ज़ीरो का मतलब होता है जो डिविडेंड पेड है, ठीक है, डिविडेंड पेड, ठीक है, लास्ट ईयर या, या वर्ड यूज़ कर सकते हैं लास्ट ईयर का डिविडेंड, लास्ट ईयर का डिविडेंड। इसका मतलब होता है कि डिविडेंड ऑलरेडी हमने पे कर दिया है, राइट। लेकिन डी वन लिखा जाए, डी वन लिखा जाए, डी वन का मतलब होता है एक्सपेक्टेड डिविडेंड, जो अभी पेड नहीं हुआ है, एक्सपेक्टेड डिविडेंड, यह मैंने आपको बताया था, ठीक है, एक्सपेक्टेड डिविडेंड। या फिर इसके अलावा कोई वर्ड यूज़ कर सकता है तो वो वर्ड है आपके पास में डी वन के लिए, डी वन के लिए वर्ड आपका यूज़ हो सकता है या तो नेक्स्ट ईयर का डिविडेंड, नेक्स्ट ईयर डिविडेंड, ठीक है। नेक्स्ट ईयर का डिविडेंड मतलब कि क्या मतलब हुआ, नेक्स्ट ईयर का डिविडेंड का मतलब वही हुआ, पेड नहीं हुआ है लेकिन हमने डिक्लेयर कर दिया है, हमने डिक्लेयर कर दिया है कि अब जो है नेक्स्ट ईयर में हम कितना डिविडेंड पे करेंगे। तो इसने कहा है कि फिफ्टी परसेंट ऑफ two thousand twenty two का ई पी एस जो है उसका फिफ्टी परसेंट कर लेना। अब ई पी एस तो हमें पता ही नहीं है टू थाउजेंड ट्वेंटी टू का कितना है, लेकिन आगे क्वेश्चन पढ़ते रहते हैं, क्या बता हमें आगे बता दे। कहता है कि following is the uniform trend of E P S for preceding ten year. Okay जी, तो इन्फॉर्मेशन तो ये सामने से ही दे रहा है। देखिए यहाँ पे कहता है कि ईपीएस की इन्फॉर्मेशन पिछले दस साल की दे रहा है, राइट। लेकिन हमें दस साल की नहीं, हमें तो टू थाउजेंड ट्वेंटी टू का दे तो बहुत है, ठीक है। टू थाउजेंड ट्वेंटी टू का अगर हमें यहाँ पे मिल जाए तो काम ख़त्म। तो टू थाउजेंड ट्वेंटी टू का मुझे यहाँ पे दिख रहा है, देख लीजिए यहाँ पे 2022 का यहाँ पे जो ईपीएस है वो कितना है, 2.36। तो यहाँ पे अगर मुझे डी वन निकालना है तो क्या निकल जाएगा डी वन? बहुत ही ज़्यादा आसान तरीके से। वो कहता है कि 50% जो है वो डिविडेंड है, ठीक है। तो 50% ऑफ कितना, 2.36, तो कितना निकल के आया बताइए, 2.36 इंटू 50%, तो यहाँ पे आपके पास में आंसर आ जाएगा 1.18, ठीक है, 1.18 आपके पास में आंसर आ जाएगा। ये क्या निकल के आया, डी वन। डी वन क्यों है? क्योंकि इसने कहा है नेक्स्ट ईयर का डिविडेंड, तो ये डी वन है। ओके जी, इसके बाद आपको नीचे इन्फॉर्मेशन दे रहा है, नीचे इन्फॉर्मेशन क्या दे रहा है, नीचे इन्फॉर्मेशन दे रहा है company issue new debentures carrying 60% rate of interest and the current market price जो है डिबेंचर्स का वो 96 है, ठीक है जी। तो और यहाँ पे कंपनी, ये तो चलो ठीक है, ये तो कैपिटल है ही है, और भी कैपिटल इशू कर रही है, देख लीजिए न्यू न्यू डिबेंचर्स इन्होंने इशू कर दिए 16% वाले, ठीक है, कितने में, मार्केट प्राइस है 96 के हिसाब से। ओके जी, इसके बाद कहता है प्रेफरेंस शेयर्स जो है आपको ऊपर जो ये प्रेफरेंस शेयर्स गिवन है, ठीक है, उसके यहाँ पे कहता है प्रेफरेंस शेयर्स जो है वो 9.20 के हिसाब से विथ एनुअल डिविडेंड 1.1 पर शेयर, इस पे 1.1 का डिविडेंड पे किया जाएगा, वर ऑल्सो इशू, ठीक है। तो company is 50% tax bracket. Okay जी, तो यहाँ पे आपके पास में 50% टैक्स रहेगा, प्रेफरेंस शेयर्स जो है वो 9.2 के हिसाब से, जिस पे हम 1.1 का डिविडेंड पे करेंगे। और आपको यहाँ पे कहता है कि आफ्टर टैक्स आपको कैलकुलेशन करनी है, क्या चीज़ की कैलकुलेशन करनी है, वो कहता है कि कॉस्ट ऑफ डेप्थ बताइए, न्यू डेप्थ, ठीक है, कॉस्ट ऑफ न्यू प्रेफरेंस शेयर्स और cost of new equity shares आपको बतानी है, ठीक है जी। क्या बता पाएंगे? बहुत ज़्यादा आसान रहेगा। देखिए मैंने कहा था क्वेश्चन में, जब ये क्वेश्चन मैंने लिया तभी मैंने बता दिया था कि 5 नंबर का 4 नंबर का क्वेश्चन पूछना है तो वो आपको जो है cost of capital ऑलरेडी देगा क्वेश्चन में, लेकिन 10 नंबर का क्वेश्चन पूछना है तो वो इन्फॉर्मेशन देगा जिससे आप Cost of Capital निकाल पाएंगे फॉर्मूला का यूज़ करते हुए, ठीक है। तो या वह ये जो क्वेश्चन है वही क्वेश्चन है जहाँ पे इन्फॉर्मेशन देता है और 10 नंबर में ये क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। तो ये 10 नंबर तक का ये क्वेश्चन आ जाता है जहाँ पे इन्फॉर्मेशन गिवन होती है, Cost of Capital आपको खुद से निकालनी होती है। तो यहाँ पे Cost of Capital निकाल पाएंगे बड़े ही आराम से, राइट। सबसे पहले एक एक करके बात करते हैं, डिबेंचर्स की बात करते हैं। चलिए, तो डिबेंचर्स के लिए क्या कहा है सर? डिबेंचर्स के लिए कहता है कि 14% वाले डिबेंचर्स है और यहाँ पे नीचे इन्फॉर्मेशन दे रहा था यहाँ पे कि इन्होंने कुछ न्यू डिबेंचर्स भी इशू करे हैं 16% वाले, मतलब कि 14% वाले तो ऑलरेडी हमारे पास में इशूड है, राइट, और न्यू हमने इशू कितने किए, 16% वाले। अब यहाँ पे नीचे क्वेश्चन के हिसाब से सॉल्यूशन करेंगे। क्वेश्चन में यहाँ पे कहा है कि आप क्या करिए, कैपिटल निकालनी है आपको, Cost of Capital निकालनी है, लेकिन किसकी सर, न्यू डेप्थ की। जो न्यू डेप्थ है उसकी Cost of Capital निकालनी है। न्यू डेप्थ तो यही है, हमने अभी अभी फ्रेशली इशू किया है डेप्थ डिबेंचर, ठीक है, तो न्यू डेप्थ तो यही है, तो इसकी कॉस्ट निकालने के लिए कह रहा है।
अब जैसे कि हम ऑलरेडी सोल्व करके आ रहे हैं कैपिटल के क्वेश्चन, ठीक है, Cost of Capital का क्वेश्चन है, हाँ जी है, तो सॉल्यूशन कैसे होता है, स्टेप वाइज होता है। हमने क्या स्टेप बताए थे याद करिए। सबसे पहले कैपिटल आइडेंटिफाई करिए, कौन सी कैपिटल है, ठीक है। तो सर ये तो डिबेंचर है, ओके जी। जैसे ही आइडेंटिफाई होता है, डिबेंचर्स के केस में दो फॉर्मूले होते हैं, ठीक है, टू फॉर्मूलाज। और फॉर्मूला किस तरीके से होता है, रिडीमेबल है या फिर इररिडीमेबल है वो बता दीजिए, काम खत्म हो जाएगा। तो यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि यहाँ पे कहीं पे इन्हें इन्होंने डिबेंचर्स के रिडीम्पशन की कोई बात नहीं करी गई, इन्होंने सिर्फ इतना बता दिया कि हमने डिबेंचर इशू करे सोलह परसेंट वाले और करंट मार्केट प्राइस नाइन्टी सिक्स है। इन्होंने ये नहीं कहा कि कितने साल बाद रिडीम हो गए या फिर इससे रिलेटेड कोई चीज़ यहाँ पे डिस्कस नहीं करी। अब याद करिए, ऐसा क्वेश्चन मैं छोटे छोटे क्वेश्चन करवा चुका हूँ और वहाँ पे मैं डिस्कस कर रहा था कि जो फुल फ्लेश क्वेश्चन आते हैं वो फुल फ्लेश क्वेश्चन होते ही नहीं है, ये छोटे छोटे क्वेश्चन के यहाँ पे ऐड करके बड़ा क्वेश्चन बनाया जाता है। तो अगर मैं आपको यहाँ पे बताऊँ, ऐसा क्वेश्चन मैं ऑलरेडी यहाँ पे डिस्कस कर चुका हूँ अपने नोट्स में। देखिए, देख लीजिए question number one. Question number one क्या था, फाइव ईयर अगो हमने यहाँ पे इससे भारी क्वेश्चन ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। ये question number one, question number one में भी सेम इसी तरीके की मार्केट प्राइस देता था, देख लीजिए इसी तरीके से ट्वेल्व परसेंट इसी इसी तरीके से यहाँ पे क्वेश्चन देता था। और यहाँ पे हालांकि इररिडीमेबल लिख रखा है, लेकिन ये नहीं भी लिखा होता तो क्या होता सर, इररिडीमेबल ही मान के चलते, क्योंकि क्वेश्चन में कहीं पे भी रिडीम्पशन की कोई इन्फॉर्मेशन नहीं थी। तो ये ऑलरेडी डिस्कस है, जो हमने यहाँ पे सारे क्वेश्चन डिस्कस करे वही आपको हेल्प करेगा यहाँ पे क्वेश्चन सोल्व करने में, राइट। तो यहाँ पे अगर देखिए कॉस्ट ऑफ न्यू डेप्थ, तो कॉस्ट ऑफ न्यू डेप्थ के लिए यहाँ पे चीज़ें अगर आप देखें तो यहाँ पे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो हम क्या मान के चलेंगे बताइए, ये इररिडीमेबल है, ठीक है, रिडीमेबल नहीं है, ये इररिडीमेबल है। अब इररिडीमेबल जैसे ही प्रूव हो जाता है हम फॉर्मूला पुट कर देंगे। फॉर्मूला बताइए क्या है सर, फॉर्मूला इसका होता है I into one minus T, ठीक है, डिवाइड बाई क्या करेंगे N P, divide by N P. N P को हम पी जीरो भी लिख सकते हैं अगर शेष है तो, ठीक है, डिबेंचर्स है तो एन पी ही लिखिए क्योंकि आपके फॉर्मूलेज में कुछ इस तरीके से गिवन है, राइट। तो एन पी लिख सकते हैं, पी जीरो लिख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती, कोई गलत नहीं है, ठीक है। तो ये आपका K D is equal to आ जाएगा एन पी, ठीक है। तो यहाँ पे इंटरेस्ट कितना है सर, इंटरेस्ट है सिक्सटीन परसेंट के हिसाब से, लेकिन डिबेंचर्स कितने वाले हैं, क्वेश्चन में नहीं गिवन है। तो मैंने इस तरीके का भी क्वेश्चन जब मैं डिस्कस कर रहा था, सारी चीज़ें ऑलरेडी डिस्कस है, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ रिवीजन हो रहा है। याद करिए जब भी आपको मैंने कहा था कि जब भी आपको क्वेश्चन डिबेंचर्स में, डिबेंचर्स हो, प्रेफरेंस शेयर्स हो, अगर आपको नहीं गिवन है तो आप एज्यूम कर लीजिए कि हंड्रेड रुपीज़ वाले डिबेंचर्स है, राइट। तो हंड्रेड रुपीज़ वाले डिबेंचर हम एज्यूम कर लेंगे उसका सिक्सटीन परसेंट, ठीक है, क्योंकि इंटरेस्ट ऑलवेज फेस वैल्यू पे होता है। तो यहाँ पे हंड्रेड इंटू सिक्सटीन परसेंट मतलब कि सिक्सटीन रुपीज़ आ जाएगा। तो यहाँ पे सॉल्व करें तो sixteen into one minus T, one minus T tax rate कितना है क्वेश्चन में गिवन होगा, फिफ्टीन परसेंट, फिफ्टी परसेंट, ठीक है। तो यहाँ पे फिफ्टी परसेंट टैक्स रेट है।
डिवाइड बाय एनपी बता दीजिए। एनपी का मतलब क्या होता है सर? इशू प्राइस या फिर market price, right? Issue price या फिर मार्केट प्राइस। ये क्या है सर? हम फ्रेश इशू कर रहे हैं, तो बताइए इसका इशू प्राइस कितना है। तो यहाँ पे कहता है कंपनी ने इशू करे new debentures carrying sixty percent of rate of interest and the current market price 96 है। अब यहाँ पे ये नहीं कहा कि इशू कितने में करा है, तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया है कि अगर इशू प्राइस नहीं गिवन है, मार्केट प्राइस गिवन है, तो मार्केट प्राइस ले लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, राइट। तो मार्केट प्राइस ले लेंगे, तो 96 रुपीज़ मार्केट प्राइस, क्योंकि हम यहाँ पे एज्यूम करते हैं कि जो मार्केट में प्राइस चल रही है उसी प्राइस पे कंपनी ने इशू करा है, राइट। तो 96 इसलिए हमारा यहाँ पे लिया जाता है। इसका लॉजिक ये रहता है कि हम यहाँ पे एज्यूम करके चलते हैं कि जो मार्केट में प्राइस रही वही प्राइस पे कंपनी इशू कर रही है डिबेंचर्स को, राइट। तो यहाँ पे आपका ये सॉल्यूशन करेंगे, आपके सामने आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे 16 माइनस फिफ्टी परसेंट और डिवाइड बाई करेंगे 96, तो ये आपका आंसर आएगा ज़ीरो पॉइंट यहाँ पे zero point zero eight three three. और ऑलवेज ध्यान रखिए इस तरीके से ही लिख के आएंगे आप क्वेश्चन, ठीक है। एग्जाम में आपको यहाँ पे इंटू हंड्रेड करके दिखाना है, इंटू हंड्रेड, यहाँ पे आपका आंसर आएगा एट पॉइंट थ्री थ्री। प्रेजेंटेशन देख लीजिए अच्छे से। सबसे पहले मैं प्रेजेंटेशन की बात कर रहा हूँ, क्वेश्चन तो आप सोल्व कर लेंगे क्योंकि ये ऑलरेडी डिस्कस है, सारी चीज़ें हैं। आपको सिंपली मैं यहाँ पे वे दिखा रहा हूँ कि किस तरीके से सोल्व किया जाता है। अब मैं जितना मेरा काम था वो तो ऑलरेडी ख़त्म हो चुका है, राइट। अब मैं आपको सिंपली स्टेप बता रहा हूँ कि किस तरीके से सोल्व किया जाता है अगर फुल फ्लेज क्वेश्चन आया तो, राइट। तो यहाँ पे सबसे पहले देख लीजिए प्रेजेंटेशन किस तरीके से होता है। यहाँ पे सॉल्यूशन में देखिए फॉर्मूला लिखेंगे K D is equal to I into one minus T divide by N P, N P या फिर पी ज़ीरो कुछ भी लिख सकते हैं। लेकिन ऑलवेज जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि इसके फुल फॉर्म लिख के आएंगे। के डी मतलब कि कॉस्ट ऑफ डिबेंचर्स, ठीक है, कॉस्ट ऑफ डेप्ट लिख सकते हैं, डिबेंचर्स लिख सकते हैं, ठीक है। आई का मतलब लिख के आएंगे, टी का मतलब लिख के आएंगे, पी ज़ीरो का मतलब लिख के आएंगे। आई आई मीन्स इंटरेस्ट, ठीक है, टी मीन्स टैक्स रेट, ठीक है, टैक्स रेट, और पी ज़ीरो का मतलब नेट प्रोसीड। ये चीज़ आप लिख के आएंगे, ठीक है। इसके भी नंबर्स आपको मिल जाते हैं। तो भले ही यहाँ पे ना लिखा गया हो, लेकिन हम लिखेंगे एग्जाम में, हम एग्जाम में लिखेंगे कि आई का मतलब क्या है, टी का मतलब क्या है, पी ज़ीरो का मतलब क्या है, राइट। और हमारे पास में यह आंसर भी इस तरीके से ही दे के आएंगे कि पॉइंट में इस तरीके से और परसेंटेज में इस तरीके से, राइट। तो यहाँ पे और करके हम इस तरीके से आंसर देखेंगे, ओके। लेकिन देखिए ध्यान रखिए कि एग्जाम में आपके पास में टाइम बहुत कम होता है, आपको फास्टली प्रैक्टिस करनी है, अभी से प्रैक्टिस स्टार्ट कर दीजिए कि हम फास्टली जो है वो काम कर पाए, राइट। फास्टली हम फटाफट से लिख पाए ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ स्टूडेंट जो है वो राइटिंग पे बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं, इतना फोकस करते हैं कि पूरा जो टाइम जो है पेपर का वो एक क्वेश्चन में ही निकल जाता है और फिर कहता है कि पेपर छूट गया। इस तरीके से नहीं करना है, हमें राइटिंग भी मेंटेन करके चलना है और टाइम भी, ठीक है। तो इस तरीके से अभी से प्रैक्टिस करना शुरू स्टार्ट कर दीजिए, राइट। टाइम मैनर रखिए, टाइम आपके सामने है, टाइम आप देखते जाइए कि अगर ये फुल फ्लेज क्वेश्चन आता है तो कितना टाइम मुझे लग रहा है, वो टाइम यहाँ पे लिख के रखिए कि मुझे लगा फॉर एग्जांपल पर ट्वेंटी फाइव मिनट्स लगे, कोई स्टूडेंट को ट्वेंटी मिनट्स लग सकते हैं, तो ये लिख के रखिए यहाँ पे। लिख के क्यों रखना है, क्योंकि जब आप रिवीजन फिर वापस से रिवीजन करेंगे तो वहाँ पे आपको ये टाइम भी वापस से देखना है कि क्या ये सबसे पहली बार मैंने सॉल्व किया था कॉन्सेप्ट पढ़ के, ठीक है, सॉल्व किया तब मुझे 25 मिनट लगे, लेकिन जब मैं रिवीजन कर रहा हूँ तो इससे कम टाइम में काम होना चाहिए और इससे बेहतर काम होना चाहिए। बस एक मिनट भी कम हुआ है मतलब कि आपकी एफिशिएंसी इंक्रीज हुई है, ये मान लेना, राइट। तो ये आपका एक पैरामीटर है, आप इस तरीके से क्वेश्चन को आप सॉल्व करिए, आपकी स्पीड डेफिनेटली जो है इंक्रीज हो जाएगी, राइट। तो सबसे पहला क्वेश्चन हमने ख़त्म कर दिया। सबसे पहला क्वेश्चन का यहाँ पे सॉल्यूशन आ गया eight point three three percentage, right. बिल्कुल इसी तरीके से स्टेप आपके जो है फॉलो करने हैं, जो मैं आपको ऑलरेडी क्वेश्चन करवा चुका हूँ। यहाँ पे कुछ नया करवाने लायक मेरे लिए कुछ भी नहीं है, ठीक है। आप देखेंगे वही सारी चीज़ें मैं आपको वापस से रिपीट करता चल रहा हूँ, बस और कुछ नहीं है। सेकेंड क्वेश्चन पूछा कॉस्ट ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स निकालिए। तो बताइए cost of capital का क्वेश्चन है, सबसे पहले कैपिटल आइडेंटिफाई करिए, कैपिटल कौन सी है सर, प्रेफरेंस शेयर्स है, ठीक है। दूसरा स्टेप क्या था, दूसरा स्टेप दिमाग में सोचिए, दूसरा स्टेप क्या था, फॉर्मूला। फॉर्मूला के लिए हमारे पास में दो फॉर्मूला है प्रेफरेंस शेयर्स के अंदर, प्रेफरेंस शेयर्स के अंदर दो फॉर्मूला है। अब प्रेफरेंस शेयर्स के अंदर दो फॉर्मूला है तो हमें सिंपली यहाँ पे याद करना पड़ेगा दो फॉर्मूला कैसे है, मतलब कि रिडीमेबल से है, इरिडीमेबल से है। तो सबसे पहले हमें इन्फॉर्मेशन पे जाना पड़ेगा, इन्फॉर्मेशन पे जाएंगे और पता लगाएंगे कि ये क्या रिडीमेबल है या फिर इरिडीमेबल, राइट। तो क्वेश्चन में अगर जाते हैं तो ऊपर तो यहाँ पे इक्विटी की बात कर रहे हैं, चलो ठीक है वो तो चीज़ ठीक है। यहाँ पे डिबेंचर्स की बात हो रही है, ये तो हमने ऑलरेडी सोल्व कर दिया, तो इसे थोड़ा सा कैंसिल कर देते हैं ताकि हमारे दिमाग में ना आए, राइट। यहाँ ये रहा प्रेफरेंस शेयर्स। प्रेफरेंस शेयर्स कहता है 9.20 वाले हैं, 1.1 डिविडेंड पे कर रहे हैं इस पर, और 50% इसका टैक्स रेट है। टैक्स रेट तो जनरल होता है, इसका नहीं है, ठीक है। हर एक कैपिटल पे 50% जहाँ पे टैक्स लगता है वहाँ पे टैक्स रेट है, राइट। तो प्रेफरेंस शेयर्स से रिलेटेड अगर इन्फॉर्मेशन की बात करें तो सिर्फ और सिर्फ इतनी इन्फॉर्मेशन गिवन है। कहता है कि 9.20 वाले प्रेफरेंस शेयर्स है और 1.1 डिबेंचर, डिविडेंड पे कर रहे हैं। तो बताइए ये रिडीमेबल होगा या फिर इरिडीमेबल? एक भी स्टूडेंट का यहाँ पे आंसर गलत नहीं होना चाहिए, क्योंकि इससे रिलेटेड काफ़ी सारे क्वेश्चन हम कर चुके आ रहे हैं और इतनी बार मैं रिपीट करवा चुका हूँ कॉन्सेप्ट को कि अब यहाँ पे स्टूडेंट की गलती नहीं होनी चाहिए। बताइए ये रिडीमेबल है या फिर इरिडीमेबल?
ऑब्वियसली सर इरिडीमेबल। क्यों? क्योंकि रिडीम्पशन से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है पूरे क्वेश्चन में। अगर रिडीम्पशन से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन नहीं होती तो हम इरिडीमेबल मान के चलते हैं। तो इरिडीमेबल का फॉर्मूला पुट करेंगे। बताइए इरिडीमेबल का फॉर्मूला क्या है? सर इरिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर्स का फॉर्मूला होता है पी डी। पी डी का मतलब क्या था? Preference dividend. इसमें से क्या टैक्स माइनस करेंगे? आंसर इज नो। क्यों नहीं माइनस करेंगे? एक्सप्लेन ऑलरेडी कर दिया है हमने। क्या एक्सप्लेन किया था इससे रिलेटेड लॉजिक, लॉजिक हमने क्या एक्सप्लेन किया था, कहाँ गया हमारा इनकम स्टेटमेंट, ये रहा लॉजिक, ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं सर। डिविडेंड जो है कहाँ से बांटा जाता है? Equity earning available for equity share holder, मतलब कि जहाँ पे इंटरेस्ट और टैक्स माइनस हो जाता है, बाद में जो अर्निंग बचती है उसमें से डिविडेंड बांटा जाता है, मतलब कि टैक्स ऑलरेडी माइनस है, तो क्या आप टैक्स माइनस करेंगे? Answer is answer is no. ठीक है, तो यहाँ पे ये लॉजिक के साथ हम पढ़ चुके हैं। तो जिन स्टूडेंट को लॉजिक याद रहता है उस तरीके से याद रखिए, जिन स्टूडेंट को डायरेक्टली फॉर्मूला याद है तो उस तरीके से याद रखिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपके पास दोनों ऑप्शन है, राइट, दोनों ऑप्शन से क्वेश्चन सॉल्व होंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो पी डी डिवाइड बाई यहाँ पे क्या करेंगे सर, सेम आपका डिबेंचर्स की तरह P D divide by N P लिख सकते हैं या फिर पी जीरो लिख सकते हैं, राइट। तो P D divide by P zero, यही इरिडीमेबल फॉर्मूला आपके पास में रहता है, ठीक है, इरिडीमेबल का फॉर्मूला। तो बताइए वैल्यू पुट करिए आपके पास में आंसर, दोनों वैल्यू आपको डायरेक्टली गिवन है। 9.2 आपका जो है मार्केट की वैल्यू, शेयर्स की वैल्यू गिवन है, शेयर्स की वैल्यू मतलब कि ये आपका पी जीरो नाइन पॉइंट टू, ठीक है, और पी डी कितना है, डिविडेंड भी आपको दे रखा है 1.1, ठीक है, तो आपके पास में आंसर आ जाएगा 1.1 डिवाइड बाई 9.2। तो यहाँ पे अगर हम यहाँ पे सॉल्यूशन देखें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं 9.2, ठीक है, तो आपके सामने आंसर आ जाएगा 0.12। लेकिन क्या हम एग्जाम में इतना ही लिख के छोड़ देंगे? आंसर इज नो। इन सब का यहाँ पे मतलब बताएंगे। पी जीरो का मतलब नेट प्रोसीड, पी डी का मतलब प्रेफरेंस डिविडेंड, के पी का मतलब cost of new equity shares, sorry preference shares, और यहाँ पे और करके लिख के आएंगे 12%। इतनी चीज़ें लिख के आएंगे अगर टाइम रहता है। अगर टाइम नहीं है आपके पास में, आपको यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं एग्जाम में, राइट, एग्जाम से रिलेटेड चलो टिप में इसके रिलेटेड तो मैं टिप आपको जो है अलग वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। अभी फ़िलहाल के लिए क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, और यहाँ पे ध्यान रखिए जो मैं चीज़ें आपको बता रहा हूँ कि सबका फुल फॉर्म लिखना है। अब यहाँ पे एग्जाम में टाइम नहीं है, किस तरीके से प्रेजेंट करना चाहिए उसके लिए हम सेपरेट वीडियो बनाते हैं, वो आपको मिल जाएगा, वहाँ पे आपको देखना है, राइट। इसके बाद यहाँ पे ये भी क्वेश्चन सॉल्व हो गया, ये भी हो गया, एक एक करके देखिए, ट्रिक देखिए आप, एक एक करके हम सॉल्व कर रहे हैं, पूरे क्वेश्चन पे फोकस नहीं कर रहे, राइट। इसके बाद यहाँ पे थर्ड पॉइंट कहता है कि cost of new equity shares जो हमारे हैं, assume new equity from retain earning. इसका मतलब तो यहाँ पे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कहता है कि न्यू आपके जो इक्विटी शेयर्स है हमने इशू करे उसकी Cost of Capital निकालिए, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे न्यू इक्विटी शेयर्स की बात करते हैं। बताइए इक्विटी शेयर्स के लिए यहाँ पे हमारे पास में क्या होता है, सबसे पहले स्टेप, स्टेप वही सेम रहेगी। सबसे पहले कैपिटल आइडेंटिफाई करिए, कौन सी कैपिटल है सर, यहाँ पे दिख रहा है इक्विटी की बात कर रहा है, ओके। तो सेकंड स्टेप क्या रहता है सर, सेकंड स्टेप रहता है पाँच फॉर्मूले हैं इसके। सेकंड स्टेप रहता है फॉर्मूला, और फॉर्मूला कितना है इक्विटी शेयर से रिलेटेड, पाँच फॉर्मूलेज हैं हमारे पास में। इक्विटी शेयर से रिलेटेड हमारे पास में पाँच फॉर्मूलेज हैं, राइट। अब हमें यहाँ पे आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कौन सा फॉर्मूला अप्लाई होगा। तो यहाँ पे आइडेंटिफाई तब होगा जब इक्विटी शेयर से रिलेटेड हमारे पास में इंफॉर्मेशन होगी। तो इक्विटी शेयर से रिलेटेड इंफॉर्मेशन कहाँ है, ढूंढिए। तो यहाँ पे ये तो चीज़ चलो ठीक है, ये तो इन्फॉर्मेशन अमाउंट दे रहा है। इसके बाद ये क्या दिया था, company share, company share has market price 23.60 और डिविडेंड, हाँ जी, तो ये रहा ईपीएस की बात कर रहा है, इक्विटी आपके पास में ये इक्विटी शेयर से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है। सिर्फ शेयर मतलब कि वो किसकी बात कर रहा है, इक्विटी शेयर्स की। तो यहाँ पे डिबेंचर्स की बात यहाँ पे करी थी, प्रेफरेंस शेयर्स की बात ये करी थी, ठीक है। तो रिमेनिंग इन्फॉर्मेशन किसके लिए, इक्विटी शेयर्स के लिए। और वो यहाँ पे पढ़ते ही पता चल जाएगा। देखिए नेक्स्ट ईयर का डिविडेंड, नेक्स्ट ईयर का डिविडेंड ये डी वन डी जीरो कहाँ पे आता है, सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ इक्विटी शेयर्स के केस में। आप यहाँ पे देखिए, राइट, डी वन, यहाँ पे डी वन, ये सारी चीज़ें इक्विटी शेयर्स में ही आती है। ओके सर, तो यहाँ पे इन्फॉर्मेशन को देखते हैं और पता लगाते हैं कि पांच फॉर्मूले में से कौन सा फॉर्मूला अप्लाई होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे कहता है मार्केट प्राइस 23.60 है, ठीक है। मार्केट प्राइस मतलब कि हम पी ज़ीरो लिख सकते हैं या फिर एन पी भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। 23.60 है, ओके जी। इसके बाद क्या इन्फॉर्मेशन दे रहा है, कहता है नेक्स्ट ईयर का डिविडेंड, मतलब कि नेक्स्ट ईयर का डिविडेंड मतलब कि डी वन, राइट, कितना है कैलकुलेट करके रखा है 1.18, ठीक है। इसके बाद क्या इन्फॉर्मेशन दे रहा है, कहता है कि यूनिफॉर्म ट्रेंड, ट्रेंड का मतलब होता है ग्रोथ, ट्रेंड का मतलब होता है ग्रोथ जी, याद करिए, ठीक है। यूनिफॉर्म ट्रेंड है ईपीएस में, ईपीएस में यूनिफॉर्म ट्रेंड है, ठीक है। पिछले 10 साल में जो भी जे, हर साल जो है यूनिफॉर्म ट्रेंड चलता है, मतलब कि फॉर एग्जांपल हर साल पाँच पर, पाँच परसेंट बढ़ोतरी होती है तो हर साल पाँच परसेंट ही है। यहाँ पे क्या है, यूनिफॉर्म ट्रेंड है, मतलब कि कोई भी 2 साल का यहाँ पे कंपेरिजन कर लीजिए, जितना भी ट्रेंड चल रहा है वो हर साल उतना ही चलेगा, राइट। तो यहाँ पे आपको सिंपली ये कहा गया है। तो ओके, तो ट्रेंड मतलब कि ग्रोथ यहाँ पे कैम कम आप जो है लिख लीजिएगा यहाँ पे अपने नोट्स में कि ट्रेंड वर्ड दिया है, इस ट्रेंड का वर्ड का मतलब ही होता है ग्रोथ। तो बताइए कौन सा फॉर्मूला, अभी तक तो स्टूडेंट ने सोच भी लिया होगा कौन सा फॉर्मूला अप्लाई होगा, राइट। फिर भी मैं डिस्कस करता हूँ। यहाँ पे बताइए C A P M method apply होगा, आंसर इज नो। ना ही बीटा कोई गिवन है, बीटा की इन्फॉर्मेशन है, ना ही आ, आपके पास में रिस्क फ्री फैक्टर है, ना ही मार्केट पोर्टफोलियो का रेट है, तो ये तो डेफिनेटली अप्लाई नहीं होगा, ठीक है। बताइए जियोमेट्रिक अप्लाई होगा, सर जियोमेट्रिक के लिए आपने कंपल एकदम से मतलब इतनी बार रिपीट करके बताया था कि अगर आपकी जो है मार्केट प्राइस ईयर वाइज आपको गिवन है, मतलब कि डिफरेंट ईयर के लिए different different market price given है, डिफरेंट डिफरेंट डिविडेंड की अमाउंट गिवन है, तभी जियोमेट्रिक अप्लाई होगा। ये आपने एकदम से चिल्ला चिल्ला के बोला था, राइट। तो यहाँ पे क्या अप्लाई होगा? आंसर इज़ नो. यहाँ पे हम देख पा रहे हैं कि मार्केट प्राइस एक ही है, डिविडेंड की इन्फॉर्मेशन एक ही है, राइट। तो यहाँ पे तो सर ये जियोमेट्रिक मीन अप्लाई नहीं होगा, तो दोनों कैंसिल हो चुके हैं, ये भी कैंसिल हो गया, ये भी कैंसिल हो गया। अब आगे बढ़ते हैं, कहता है गॉर्डन्स रूल, क्या ये अप्लाई होगा? ये अप्लाई होगा सर, ये अप्लाई तभी होता है जब क्वेश्चन में ग्रोथ की इन्फॉर्मेशन हो, ठीक है। और क्वेश्चन में ग्रोथ की इन्फॉर्मेशन होती है तो सीधी सी बात है सिर्फ यही फॉर्मूला एक ऐसा है जहाँ पे ग्रोथ आता है। तो अगर क्वेश्चन में ग्रोथ है तो कोई और फॉर्मूला हमने देखने की भी ज़रूरत नहीं होती है। तो यहाँ पे ग्रोथ है, ठीक है, ग्रोथ की इन्फॉर्मेशन गिवन है, इसका मतलब ये गोर्डन रूल का फॉर्मूला अप्लाई करने के लिए बोल रहा है, राइट। अब सबसे पहले हमें यहाँ पे सिंपली ग्रोथ वाला जो फॉर्मूला है वो अप्लाई करना है। यहाँ पे कहीं ना कहीं फॉर्मूला लिख लेते हैं, जगह मिले, ठीक है। यहाँ पे फॉर्मूला लिख लेते हैं। यहाँ पे अगर गोर्डन रूल का फॉर्मूला अप्लाई हो रहा है, ग्रोथ है, तो कौन सा फॉर्मूला अप्लाई होगा? फॉर्मूला याद करिए, D one divide by P zero plus G, यही फॉर्मूला आपके पास में होता है। ये फॉर्मूले में आपको वैल्यू पुट करनी है और कुछ नहीं। डी वन हमारे पास में है वन पॉइंट वन एट, ठीक है। इसके बाद पी ज़ीरो है twenty three point six zero और प्लस जी, ग्रोथ बताइए। तो ग्रोथ इसने डायरेक्टली नहीं गिवन है, इसने कहा कि ग्रोथ के लिए आप एक काम करिए, ग्रोथ के लिए आप काम करिए कि ईपीएस जो आपको 10 साल की गिवन है ना, उसका कंपैरिजन करके खुद से निकाल लीजिए। बस इसने मेन चीज़ ये कही कि हर साल जो है आपके पास में यूनिक जो यूनिफॉर्म जो है, यूनिफॉर्म ट्रेंड चलता है, मतलब कि हर साल आपका एक यूनिफॉर्मली आपके पास में ग्रोथ होता है, राइट। तो यहाँ पे कोई भी दो साल का यहाँ पे आप जो है कंपैरिजन करेंगे आपको ग्रोथ मिल जाएगा। फॉर एग्जांपल मैं 2023, अ, 2013 और 14 का यहाँ पे कंपैरिजन करता हूँ। अब देखिए, जब भी आपको जो है दो अमाउंट का परसेंटेज निकालना है तो ऑलवेज ध्यान रखिए परसेंटेज कैसे निकलता है। आपको सिंपली क्या करना होता है, इसका फॉर्मूला अगर याद करना चाहे तो फॉर्मूला भी याद रख सकते हैं कि डिफरेंस अमाउंट, ठीक है, डिफरेंस अमाउंट लेना है, डिवाइड बाय आपको करना है ओल्ड अमाउंट, ठीक है। ये कोई फॉर्मूला नहीं है, ये आपको याद करने के लिए मैंने खुद से फॉर्मूला बनाया है, ठीक है। बाकी आप जो स्टूडेंट निकाल पाते हैं उसको कोई दिक्कत नहीं, लेकिन यहाँ पे याद करने के लिए मैं बता देता हूँ। अब दो ईयर की हम कंपेरिजन कर रहे हैं, एक का ईपीएस है इतना, एक का ईपीएस है इतना, 1.1। अब इसका परसेंटेज निकालना है, कितना परसेंट यहाँ पे बढ़ोतरी हुई है। तो सिंपली यहाँ पे फॉर्मूला आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं कि आप डिफरेंस अमाउंट लीजिए, इन दोनों का डिफरेंस कितना है, तो 1.1 माइनस 1, तो ये आ रहा है 0.1, ठीक है। तो इसका डिफरेंस अमाउंट है 0.1 divide by old amount. Old amount मतलब कि दोनों में से जो बेस है वो कौन सा अमाउंट है, बेस का मतलब होता है इन दोनों में से ओल्ड कितना है, ओल्ड कौन सा है, राइट। तो ओल्ड है 2013, 14 न्यू है, ठीक है। तो डिवाइड बाई 1 और इंटू हंड्रेड कर देंगे तो परसेंटेज आ जाएगा। परसेंटेज निकालना है तो इंटू हंड्रेड ही करना पड़ेगा ना, तो point one divide by one into hundred, तो यहाँ पे आपके पास में आंसर आ रहा है 10%।
ठीक है, ये आपका ग्रोथ मिल गया, राइट। ये आप जो है कोई भी ईयर, कोई भी दो ईयर्स की कंपैरिजन से निकाल सकते हैं, क्योंकि इसने कहा यूनिफॉर्म ट्रेंड है। यूनिफॉर्म ट्रेंड है का मतलब है कि आप कोई भी दो ईयर की कंपैरिजन कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं ये ना लेके 2028 और 19, सॉरी 2018 और 19 की कंपैरिजन करूँ तो क्या मुझे यही ट्रेंड मिलेगा? आंसर इज यस, इसने खुद कहा है कि यूनिफॉर्म ट्रेंड है। कोई भी दो साल का यहाँ पे कंपैरिजन करके ग्रोथ निकाल लीजिए, ये इसका कहना ये है। तो चलिए मैं एक बार ट्राई कर लेता हूँ 2018 और 19 की कंपैरिजन करके निकालने की कोशिश करता हूँ कि क्या मुझे यहाँ पे 10% ग्रोथ ही मिल रहा है या फिर कुछ अलग मिल रहा है। तो यहाँ पे देखते हैं, डिफरेंस बताइए, 1.77 माइनस 1.61, डिफरेंस आपका कितना रहेगा? डिफरेंस आपका है पॉइंट सिक्सटीन, ज़ीरो पॉइंट सिक्सटीन, ठीक है। डिवाइड बाई क्या करेंगे, ओल्ड अमाउंट, ओल्ड अमाउंट मतलब कि 2018 ओल्ड अमाउंट है, तो यहाँ पे 1.16, तो 1.61 है, 1.61, तो 0.16 डिवाइड बाई 1.61 और इंटू हंड्रेड करना है, तो ये आपका आंसर वही आएगा, कितना, 9.937, मतलब कि ऑलमोस्ट आपके पास में यहाँ पे राउंड फिगर कर रहे हैं तो 10% ही आ रहा है, राइट, और 10% और 10%, ठीक है। तो यहाँ पे 10% ही आपका हर साल ग्रोथ मिलेगा, हर साल ग्रोथ मिलेगा। यहाँ पे एग्जैक्ट क्यों नहीं आया, क्योंकि इन लोगों ने यहाँ पे जो है थोड़ा पॉइंट में डिफरेंस कर दिया होगा, लेकिन ये 10% है। तो ग्रोथ में ऑलवेज ध्यान रखिए कि ग्रोथ में आपके पास में इस तरीके से ही निकालना है। और ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो पहले दो साल का ही कंपैरिजन कर लो, और कुछ साल देखने की ज़रूरत ही नहीं। पहले दो साल जो है उसका यहाँ पे अमाउंट ले लो, उससे ही आपको ग्रोथ रेट मिल जाएगा, राइट। जैसे कि हमने कैलकुलेशन किया तो 10 आपका परसेंट ग्रोथ है, तो यहाँ पे वैल्यू पुट कर देते हैं प्लस टेन परसेंट, ठीक है। टेन परसेंट को हम पॉइंट वन भी लिख सकते हैं, तो पॉइंट वन लिख देते हैं, ज़ीरो पॉइंट वन, ठीक है। तो वन पॉइंट एटीन, ठीक है, divide by twenty three point six zero divide into आपका प्लस वो प्लस ज़ीरो पॉइंट वन करना है, तो प्लस पॉइंट वन, तो ये आपका आंसर आ रहा है फिफ्टीन परसेंटेज और पॉइंट फिफ्टीन। आप जो भी आंसर लिखना चाहें ये आपका आंसर आ रहा है, ओके। तो यहाँ पे सॉल्यूशन में एक बार चेक कर लेते हैं, सॉल्यूशन में एक बार चेक कर लेते हैं। यहाँ पे इक्विटी से रिलेटेड कहाँ पे ये रहा इंफॉर्मेशन, ठीक है, फिफ्टीन, ओके। तो यहाँ पे ये चीज़ आपके पास में आ जाती है फिफ्टीन परसेंटेज, राइट। तो ये बहुत ज़्यादा सिंपल है। यहाँ पे इन लोगों ने ग्रोथ की कैलकुलेशन भी दे रखी है, कोई भी आप जो है दो साल की कंपैरिजन कर सकते हैं, लेकिन मैं कहता हूँ कि आप जो है ऑलवेज एक ध्यान रख लीजिए, एक अपना नियम बना लीजिए। क्या नियम बना लीजिए कि इस टाइप का क्वेश्चन दिया जाए जहाँ पे मल्टीपल ईपीएस हो और कहा जाए कि यूनिफॉर्म जो है ईपीएस है, तो ऑलवेज ध्यान रखिए पहले दो साल जो है उसी की कंपैरिजन करके आंसर निकाल लीजिए, क्योंकि वहाँ पे जो है आपका बेस रहता है, वहाँ पे तुरंत दस परसेंट या फिर बीस परसेंट जो भी आपका ग्रोथ रेट है वो डायरेक्टली मिल जाएगा, यहाँ पे पॉइंट में नहीं आएगा, राइट। पहले दो साल ही फोकस करिए, राइट। दूसरे में क्या है कि पॉइंट में आएगा तो पॉइंट में आएगा तो आपको कहीं ना कहीं दिक्कत होती है, तो यहाँ पे पहले दो साल ले लीजिए, काम खत्म, ठीक है। तो ये हमने पहला क्वेश्चन ख़त्म कर दिया, ए पॉइंट। अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा, बी क्वेश्चन आपको पूछा है कि कैलकुलेट करिए मार्जिनल Cost Of Capital. तो जैसे कि मैंने कहा कि भाई मार्जिनल Cost Of Capital और कुछ नहीं, weighted average cost of capital ये, बस आपको नाम चेंज करके, अगर वो कहता है मार्जिनल Cost Of Capital निकालिए तो weighted average cost of capital की जगह मार्जिनल Cost Of Capital लिख के क्वेश्चन सॉल्व कर देना। Same trick, same method, same चीज़ें, राइट। आइए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। यहाँ पे आ, इन लोगों ने सॉल्यूशन में, हाँ ये सॉल्यूशन हम नहीं देखेंगे, हमारे पास में यहाँ पे खुद से एक क्वेश्चन सोल्व करेंगे इस चीज़ को, ताकि आपके सामने यहाँ पे अंडरस्टैंडिंग आपकी बन जाए, ठीक है, ताकि आपको ये ना लगे कि मार्जिनल Cost Of Capital कुछ नया पॉइंट लग रहा है, कुछ भी नया नहीं है, राइट। इसे सोल्व करते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए। मार्जिनल Cost Of Capital सबसे पहले बताएंगे क्या है सर, वही weighted average cost of capital. और अगर weighted average cost of capital निकालना है तो बताइए फॉर्मेट, फॉर्मेट हमारा ऑलवेज सेम रहेगा। फॉर्मेट बताइए, सबसे पहले क्या करेंगे, कैपिटल का नाम लिखेंगे, मतलब कि capital column, capital column, right. Second column क्या बनाएंगे सर, अमाउंट का कॉलम, वही जो कैपिटल होती है उसकी क्या क्या अमाउंट है ये लिखेंगे, ठीक है सर। ये दो चीज़ लिखने का कारण, इसका कारण है कि वेट निकालना है हमें, ठीक है। वेट हमारा स्टेप वन है सॉल्यूशन का, ठीक है, स्टेप वन है वेट। वेट निकालने के लिए ये दो चीज़ साथ में लिख रहे हैं ताकि हमारा काम आसान हो जाए। वेट निकालेंगे। सेकंड चीज़, इससे इंटू करना है हमें Cost Of Capital, तो Cost Of Capital, ठीक है, और हमारा क्या मिल जाएगा, डब्ल्यू ए सी सी। अब बताइए यहाँ पे क्या पूछा है sir, marginal Cost Of Capital. और जैसे कि मैंने कहा कि मार्जिनल Cost Of Capital पूछा जाए तो जहाँ पे W A C C use हो रहा है ना, उसकी जगह आप मार्जिनल Cost Of Capital नहीं कहेंगे, ठीक है। तो एम सी सी। क्या शॉर्ट फॉर्म एग्जाम में लिखेंगे, क्या शॉर्ट फॉर्म अभी आप लिखेंगे? आंसर इज नो, कहीं पे भी आप शॉर्ट फॉर्म अभी भी नहीं लिखेंगे। अभी आप नोट डाउन कर रहे होगे सॉल्यूशन, राइट, और नहीं कर रहे तो बहुत गलत बात है। आपको ये सारे के सारे क्वेश्चन राइटिंग में प्रैक्टिस करने पड़ेंगे, सिर्फ वीडियो देखने से काम नहीं होगा। तो सारे के सारे क्वेश्चन राइटिंग में प्रैक्टिस होने चाहिए, आपके पास में नोट्स बने होने चाहिए। यहाँ पे एम सी सी लिखेंगे, बस इतना डिफरेंस है। तो यहाँ पे जो है सिंपली क्या कर लेते हैं, ये लीजिए आपके सामने मैंने यहाँ पे स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दी है। अब हमें इसे सॉल्व करना स्टार्ट करना है। बस ध्यान रहे डब्ल्यू ए सी सी जहाँ पे यूज़ होता है उसकी जगह एम सी सी यूज़ करिए, मतलब कि marginal cost of capital use करना है, बाकी सब कुछ सेम है। बताइए यहाँ पे क्या पूछ रहा है सर, यहाँ पे कह रहा है कि हमने कोई भी नया शेयर्स इशू नहीं करे, कोई भी चीज़ें नहीं है, जो अभी है उसी की मार्जिनल Cost Of Capital निकाली है, जो अभी है। तो अभी है तो वो तो यहाँ पे ऑलरेडी गिवन है, मतलब कि फोर्टीन परसेंट डिबेंचर्स है, इलेवन परसेंट प्रेफरेंस शेयर्स है और इक्विटी शेयर्स है। तो वही चीज़ यहाँ पे लिख देते हैं, काम खत्म करें। वो कह रहा है कि और कुछ चीज़ें देखो ही मत, जो है वो उसमें ही कैलकुलेशन करके दे दो। तो हमें क्या दिक्कत हो सकती है, जो है वो तो आपने ऑलरेडी एक बॉक्स बना के दे रखा है, हम लिख लेते फोर्टीन परसेंट डिबेंचर्स है, ठीक है। इसके बाद इलेवन परसेंट प्रेफरेंस शेयर्स है, जो नाम है कॉपी पेस्ट करना है और कुछ नहीं करना है, प्रेफरेंस शेयर्स। और यहाँ पे इक्विटी शेयर्स है, इक्विटी शेयर्स। ओके, अमाउंट बता दीजिए इन सब का। अमाउंट है यहाँ पे कहता है डिबेंचर थर्टी थाउजेंड है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे टेन थाउजेंड प्रेफरेंस शेयर्स है और आपके पास में इक्विटी शेयर्स कितना है, one lakh sixty thousand. Format हमारा सेम रहेगा, इसीलिए मैं देखिए यहाँ पे लिखवा के करवा रहा हूँ, क्योंकि आईसीए मॉड्यूल में थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से कैलकुलेशन दे रखा है। तो यहाँ पे हमारा फॉर्मेट जो है वो सेम रहना चाहिए हर एक कंडीशन में, ताकि हमें कोई कन्फ्यूजन ना हो। हमारा फॉर्मेट ये डब्ल्यू एस सी का सेम रहेगा ताकि आपको एक भी परसेंट दिक्कत नहीं आनी चाहिए, राइट। और यहाँ पे हेडिंग क्या देंगे, हेडिंग भी यहाँ पे मार्जिनल Cost Of Capital देंगे, ठीक है, मार्जिनल Cost Of Capital, ठीक है, computation of marginal cost of capital, ये हेडिंग दे देंगे आपके पास में ख़त्म है। इसका टोटल बता दीजिए, यहाँ पे दिया है, चलो टू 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 लाख है आपके पास में टोटल। अब सिंपली स्टेप वन यहाँ पे हमारा स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है, स्टेप वन हमारा स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे स्टेप वन क्या है सर, वेट। वेट कैसे निकलता है, जिस भी कैपिटल की वेट निकालना है, जिस भी कैपिटल का वेट निकालना है उसका अमाउंट लीजिए, डिवाइड बाई टोटल करिए। तो यहाँ पे कि, कितना आएगा बताइए, थर्टी थाउजेंड डिवाइड बाई क्या करेंगे, टू लाख, टोटल करेंगे टू लाख, ठीक है। तो thirty thousand divide by two lakh, यहाँ पे ten thousand divide by total मतलब कि टू लाख, ठीक है। तो यहाँ पे टू लाख और यहाँ पे one lakh sixty thousand divide by two lakh, ठीक है, डिवाइड बाई टू लाख। बताइए आंसर कितना कितना आ रहा है यहाँ पे, तो thirty thousand divide by two lakh, तो ये आंसर आ रहा है point fifteen, zero point fifteen, ठीक है। यहाँ पे ten thousand divide by two lakh, तो यहाँ पे आ रहा है point zero five, zero point zero five, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे one lakh sixty thousand divide by two lakh, तो ये आपका आंसर आ रहा है point eight, zero point eight जिसे हम कह सकते हैं। और ऑलवेज ध्यान रखिए वेट का टोटल ऑलवेज वन ही होता है, तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एक बार चेक कर सकते हैं आप करना चाहे तो कि आपका क्या यहाँ पे वेट सही आया है, तो यहाँ पे कैलकुलेट कर लेते हैं point fifteen plus point zero five plus point eight, हाँ जी ये वन आ रहा है, तो हाँ जी कोई दिक्कत नहीं है, सब कुछ सही है। अब स्टेप नंबर वन कंप्लीट हो चुका है। स्टेप नंबर टू क्या है? स्टेप नंबर टू है Cost Of Capital, या तो क्वेश्चन में गिवन होगी या फिर आपको निकलवाने के लिए कहेगा। ये हमारा फुल फ्लेज क्वेश्चन था, यहाँ पे हमने खुद से Cost Of Capital निकाली थी, ठीक है। तो बस यहाँ पे कॉपी पेस्ट करना है। बताइए डिबेंचर्स का हमने Cost Of Capital निकाला था, कितना आया था? डिबेंचर्स का यहाँ पे Cost Of Capital कितना आया था, ये रहा 8.33, जिसे हम 0.08 लिख सकते हैं, ठीक है। तो वह यहाँ पे लिख देते हैं zero point zero eight three three, ठीक है। इसके बाद प्रेफरेंस शेयर्स का हमने निकाला था, प्रेफरेंस शेयर्स का कितना आंसर आया था? प्रेफरेंस शेयर्स का हमारा आंसर आया था ज़ीरो पॉइंट ट्वेल्व, तो ज़ीरो पॉइंट ट्वेल्व, ठीक है। और यहाँ पे इक्विटी का हमने आंसर निकाला था, इक्विटी का आंसर निकाला था, इक्विटी का कितना आया था फिफ्टीन परसेंट, राइट, मतलब कि पॉइंट फिफ्टीन। ये स्टेप नंबर टू भी कंप्लीट। अब step number three, step number three क्या है? Weighted average cost of capital, लेकिन यहाँ पे क्या पूछा है? मार्जिनल Cost Of Capital. तो हम यहाँ पे वेटेड एवरेज की जगह marginal cost of capital use करेंगे। तो थर्ड स्टेप क्या है हमारा? Marginal cost of capital, step three, ठीक है। लेकिन ये आप एग्जाम में ये स्टेप नहीं लिखेंगे, स्टेप वन टू, ठीक है, ये हमारी अंडरस्टैंडिंग के लिए। एग्जाम में सिर्फ वेट, Cost Of Capital और मार्जिनल Cost Of Capital लिखेंगे। बस मल्टीप्लाई करके जाइए और मार्जिनल Cost Of Capital आपके सामने point fifteen into point zero eight three three, तो यहाँ पे आंसर आएगा zero point zero one two five, ठीक है। पॉइंट के बाद चार डिजिट लिखिए और यहाँ पे मैंने जो है फोर के बाद नाइन है तो फाइव कर दिया है, ठीक है। आप फोर भी लिख सकते हैं, फाइव भी लिख सकते हैं, राउंड फिगर करना चाहे। पॉइंट में थोड़ा बहुत आंसर में डिफरेंस आएगा, कोई दिक्कत नहीं है, आंसर राइट माना जाएगा एग्जाम के अंदर। इसके बाद यहाँ पे point zero five into point one two, ठीक है, तो ये आपके पास में आंसर आ रहा है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो सिक्स, ठीक है, zero point zero zero six, okay जी। तो ये आपके पास में आंसर आ रहा है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो सिक्स और यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट एट इंटू करें ज़ीरो पॉइंट फिफ्टीन, तो ये आंसर आ रहा है zero point twelve, point twelve, ठीक है। तो ये आपके पास में इसका आंसर आ जाएगा। क्या नाम देंगे इसको, क्या डब्ल्यू एस सी सी नाम देंगे? Answer is no, M C C नाम देंगे, क्योंकि यहाँ पे मार्जिनल Cost Of Capital पूछा गया है, ठीक है। तो मार्जिनल Cost Of Capital इसका टोटल कर लेंगे, हमारे पास में आंसर आ जाएगा, बिल्कुल यही आपका आंसर आएगा, ठीक है, यही आपके पास में आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे इसका टोटल कर लीजिएगा, यही आंसर आएगा zero point one three eight four nine five, इस तरीके का कुछ आंसर आएगा जो कि मैच हो जाएगा, ठीक है।
तो ये चीज़ आपको इस तरीके से सोल्व करनी है। एक बार आप इसे फॉर्मेट को नोट डाउन कर सकते हैं, ठीक है, वीडियो को स्टॉप करके ये नोट डाउन करके आप जो है यहाँ पे रखिए, या फिर आप यहाँ पे स्टिकी नोट्स भी जो है चिपका सकते हैं, ठीक है, कि हमें जो है सॉल्यूशन कुछ इस तरीके से करना है, मॉड्यूल में दिया है उस तरीके से नहीं करेंगे, बिल्कुल यही हमारा सेम फॉर्मेट रहेगा और यही फॉर्मेट हम जो है एंड तक फॉलो करते रहेंगे, चाहे वो मार्जिनल Cost Of Capital पूछे या फिर weighted average Cost Of Capital पूछे, यही पांच कॉलम बन जाएगी, राइट, और क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा। ओके, इसके बाद ये क्वेश्चन तो सोल्व हो गया। इसके बाद यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन पूछा है, डिटरमाइन करिए amount that can be spend for capital investment before new ordinary shares must be sold, ठीक है। Assume that the retain earning for next year's investment is 15% of 2022। ये आपका कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन नहीं है, ये आपका सिंपली लॉजिकल क्वेश्चन है, आपको यहाँ पे नॉलेज यूज़ करना होता है। बेसिकली ये कोई भी कॉन्सेप्ट पे बेस्ड नहीं है, ठीक है, ये नॉलेजेबल क्वेश्चन है, आपका नॉलेज टेस्ट होता है यहाँ पे। बड़े ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे बहुत ज़्यादा सिंपल सा लॉजिक यूज़ करा गया है, यहाँ पे कोई बड़ी बात नहीं है। कहता है कि हमें जो है क्या करना है, कंपनी कहती है कि कितना कैपिटल इन्वेस्टमेंट चाहिए रहेगा जो हमारा एग्जिस्टिंग शेयर्स है, मतलब कि न्यू इक्विटी शेयर्स हम कुछ यहाँ पे शेयर्स इशू नहीं कर रहे, राइट। एग्जिस्टिंग जो है शेयर्स, जो कि हमारे यहाँ पे कहा गया था ब्रैकेट में, यहाँ पे इन लोगों ने कहा था कि हम रिटेन अर्निंग में से शेयर्स को इशू कर रहे हैं, यहाँ पे देखिए कहा था assume new equity shares from retain earning, ठीक है, मतलब कि इक्विटी शेयर्स रिटेन अर्निंग से रिलेटेड है। यहाँ पे रिटेन अर्निंग का मतलब होता है कंपनी के पास जो अमाउंट पड़ा होता है वो इन्वेस्ट करने लायक होता है, ठीक है। कंपनी रिटेन अर्निंग क्यों रखती है? इन्वेस्टमेंट करने के लिए। यहाँ पे वही चीज़ डिस्कस कर रहा है कि कंपनी कितना अमाउंट जो है स्पेंड कर पाएगी, ठीक है, अगर हम न्यू इक्विटी शेयर्स नहीं इशू करते, मतलब कि एग्जिस्टिंग इक्विटी शेयर्स जो आपके पास में दिख रहा है, एग्जिस्टिंग इक्विटी शेयर्स दिख रहा है, उसमें कंपनी ने कितना अमाउंट स्पेंड किया होगा वो निकालना है हमें, वो निकालना है हमें। कंपनी ने कितना अमाउंट स्पेंड किया होगा, मतलब कि वो रिटेन अर्निंग की बात कर रहा है। बहुत ज़्यादा सिंपल है। देखिए इक्विटी शेयर्स हमारे पास में है कितने, इक्विटी शेयर्स जो है वो आपके टेन थाउजेंड शेयर्स है, क्वेश्चन में कहा है टेन थाउजेंड शेयर्स है, ठीक है, टेन थाउजेंड शेयर्स है, जिसका अमाउंट बनता है वो है वन लाख सिक्सटी थाउजेंड, ठीक है। क्या कंपनी ने वन लाख सिक्सटी थाउजेंड यहाँ पे जो टेन थाउजेंड के हिसाब से जो अमाउंट बन रहा है, ठीक है, यहाँ पे कहता है ये अमाउंट ही लेना है या फिर दूसरा, यहाँ पे कहा है कि 2022 का 50% जो है वो रिटेन अर्निंग है, मतलब कि 2022 के हिसाब से अमाउंट लेना है, मतलब कि वन लाख सिक्सटी थाउजेंड नहीं लेना, हालांकि वो गिवन है लेकिन 2022 के हिसाब से कन्वर्ट करके लिखिए, ये कह रहा है। तो ये 2022 के हिसाब से ईपीएस है। ईपीएस का मतलब होता है अर्निंग पर शेयर, ठीक है, ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। मतलब टेन थाउजेंड के हिसाब से हम अर्निंग कितनी कर रहे हैं, टू पॉइंट थर्टी सिक्स के हिसाब से अर्निंग हमारी हो रही है, वो कितनी हो रही है, ten thousand into two point three सिक्स, मतलब कि 23,600, ठीक है। ये टोटल इक्विटी शेयर्स पे अर्निंग हो रही है, earning of, of total equity shares. Total equity shares कितने हैं? 10,000 total equity shares, equity shares, ठीक है। अब ध्यान से सुनिए क्वेश्चन को। क्वेश्चन को यहाँ पे कहा गया है कि आपको अमाउंट निकालना है जो कि स्पेंड हुआ है कैपिटल इन्वेस्टमेंट पे बिफोर न्यू ऑर्डिनरी शेयर्स। हमने बिफोर न्यू ऑर्डिनरी मतलब कि न्यू शेयर्स इशू करे उससे पहले कंपनी ने इस पे कितना स्पेंड किया होगा वो अमाउंट निकालना है। मतलब कि ये टोटल अर्निंग हो रही है, ठीक है। कुछ ना कुछ अमाउंट अर्निंग कब होती है? जब कुछ ना कुछ अमाउंट इन्वेस्ट किया जाता है और उस पर हमें कुछ ना कुछ अमाउंट रिसीव होता है, ये वो अमाउंट है। मतलब कि क्या हुआ होगा, अगर केस स्टडी की बात करें तो कंपनी ने, कंपनी ने कुछ अमाउंट इन्वेस्ट किया होगा, ठीक है, इन्वेस्ट किया होगा अमाउंट, ये अमाउंट है, ठीक है, जो कि हमें नहीं पता, ठीक है, ये अमाउंट आपके पास में इन्वेस्टमेंट है, मान लीजिए ये अमाउंट है, ओके। और कहता है कि इस अमाउंट से हमें अर्निंग होती है, कंपनी ने अर्निंग करी है, कितनी अर्निंग करी है, टोटल 10,000 शेयर्स है, ठीक है, और यहाँ पे अर्निंग करी है 23,600। ये टोटल आपकी केस स्टडी है, ये बिल्कुल जो है घटनाक्रम है जिससे आपका पास, आपके पास में यहाँ पे ये चीज़ बनी है। तो यहाँ पे पूछा क्या है क्वेश्चन ने, क्वेश्चन ने पूछा है, क्वेश्चन ने आपको कहा है कि कंपनी स्पेंड करती है कैपिटल इन्वेस्टमेंट, जो कि मैंने यहाँ पे बताया कि कैपिटल इन्वेस्टमेंट जो है स्पेंड हो रहा है आपके पास में, राइट। और उसके बाद यहाँ पे कहा जा रहा है कि इससे अर्निंग कितनी होगी, तो अर्निंग कहता है 2022 के हिसाब से जो अमाउंट बन रहा है। अब कहता है कि ये जो अमाउंट बन रहा है ना उसमें 50% रिटेन अर्निंग्स है और 50% ऐसा ही है, राइट। तो 23,600 में 50% रिटेन अर्निंग है। रिटेन अर्निंग का मतलब हमारा खुद का खर्चा, कंपनी का खुद का खर्चा। रिटेन अर्निंग इसीलिए होता है ताकि कंपनी जो है न्यू इन्वेस्टमेंट कर पाए और वहाँ से इन, अ, जनरेट कर पाए अर्निंग अपनी, ठीक है। तो यहाँ पे पूछ क्या रहा है, रिटेन अर्निंग के हिसाब से कितना इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड होगा। तो सबसे पहले हम एक काम करेंगे, इन्वेस्टमेंट जितना टोटल है वो निकालेंगे और उसका 50% कर देंगे तो रिटेन अर्निंग से निकलने वाला अमाउंट निकल के आ जाएगा, जो हमारा आंसर होगा, जो हमारा आंसर होगा। तो ये हम निकालना चाहते हैं, क्वेश्चन ने ये पूछा है आपको, ठीक है, क्वेश्चन ने हमें ये पूछा है। तो सबसे पहले हमें ये निकालना पड़ेगा, ये निकलेगा तो इंटू फिफ्टी परसेंट करके ये भी निकल आएगा। अब ये कैसे निकालें, तो हमारे पास में बहुत ज़्यादा सिंपल सा तरीका है, देख लीजिए। कहता है कि टोटल कंपनी ने कितना अर्निंग किया है, टोटल अर्निंग करा है twenty three thousand six hundred, right. Okay sir, ये टोटल हमने अर्निंग करी है। अब यहाँ पे हम देखें तो capital structure में ये जो अर्निंग होती है, ठीक है, ये जो कंपनी अर्निंग करती है, क्या इक्विटी शेयर होल्डर को मिल जाती है? Answer is, answer is no.
ये आपकी प्रपोर्शनेट बढ़ती है। प्रपोर्शनेट बढ़ती है मतलब कि यहाँ पे जो प्रपोर्शन रहता है उसके हिसाब से चलता है, ठीक है। और सब कुछ पेमेंट करने के बाद जो भी अमाउंट बचता है उस अमाउंट के हिसाब से यहाँ पे इक्विटी शेयर होल्डर को मिलता है। अब मुझे बताइए इक्विटी शेयर होल्डर को यहाँ पे मान लीजिए सारा पेमेंट होने के बाद ये 23,600 है, राइट। इक्विटी शेयर होल्डर को कितना मैक्सिमम मिलेगा? सर इक्विटी शेयर होल्डर को जितना होल्डिंग है उसके हिसाब से मिलेगा। होल्डिंग कितना है? 1,60,000 का होल्डिंग है। टोटल कितनी कैपिटल पे? 2 लाख की कैपिटल पे, ठीक है। मतलब कि इसका यहाँ पे पॉइंट कितना है, वेट कितना है, वेट बताइए। वेट निकालना आता है ना, इतनी बार तो पढ़ा है। वेट कैसे निकलेगा? अमाउंट डिवाइड बाय टोटल। तो one lakh sixty thousand divide by two lakh, मतलब कि पॉइंट एट, ज़ीरो पॉइंट एट, ठीक है। ये आपका वेट है, ओके, ये वेट है, ये वेट है उस पर हमारी ये अर्निंग हुई है, मतलब कि ये शेयर्स की अर्निंग है। शेयर्स की अर्निंग कितनी है सर? 0.8 का वेट है, मतलब कि 80% हमारा इन्वेस्टमेंट है जहाँ पे ये अर्निंग हुई है। तो हमें टोटल इन्वेस्टमेंट निकालना हो तो क्या निकाल सकते हैं? देखिए बड़े ध्यान से समझिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे कहता है कि 80% हमने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करा है, ठीक है। वो अमाउंट हमें निकालना है, वो अमाउंट पता नहीं है, वही तो निकालना है, इन्वेस्टमेंट का अमाउंट कितना होगा, ठीक है। इन्वेस्टमेंट से होने वाली अर्निंग पता है हमें, इन्वेस्टमेंट का अमाउंट नहीं पता, तो ये हमें को निकालना है। लेकिन हाँ, हमें ये पता है कि इससे हमें अर्निंग कितनी हो रही है। इससे हमें अर्निंग कितनी हो रही है? 23,600, ठीक है, 23,600 की अर्निंग हो रही है, ये हमें पता है, राइट। तो उसके हिसाब से हमें यहाँ पे निकालना है अमाउंट। अमाउंट कैसे निकलेगा? बहुत ज़्यादा सिंपल है, मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। इसके लिए मैं एक और छोटा सा एग्जांपल लूँगा। मान लीजिए मैं कहता हूँ आपको, मान लीजिए मैं आपको ये कह रहा हूँ कि हंड्रेड रुपीज़ की कोई यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करी है हमने, ठीक है, हंड्रेड रुपीज़ की हमने क्या करी, इन्वेस्टमेंट करी है, और मैं कहता हूँ इस पे हमें टेन परसेंट रिटर्न मिला है, टेन परसेंट की अर्निंग हुई है, ठीक है, टेन परसेंट आपको रिटर्न मिला है, राइट। इन्वेस्टमेंट हम करते हैं तो टेन परसेंट की हमें रिटर्न मिलता है। टेन परसेंट का रिटर्न मतलब कि हंड्रेड रुपीज़ का टेन परसेंट कितना, दस रुपये की आपको अर्निंग हो चुकी है, दस रुपये की आपको क्या हो चुकी है, अर्निंग हो चुकी है। ये चीज़ मैंने आपको बताई। तो सौ रुपये का इन्वेस्टमेंट करा है जिस पे हमें टेन परसेंट की यहाँ पे जो है अर्निंग हुई है, और ये टेन परसेंट कितना है, टेन रुपीज़। अब मेरी बात ध्यान से सुनिए, अगर मैं यहाँ पे कहूँ, आप मुझसे मिले और मैंने आपको कहा कि मैंने दस रुपये कमाए हैं, ठीक है, दस रुपये कमाए हैं ना अर्निंग, ठीक है, दस रुपये कमाए हैं, जो कि कोई इन्वेस्टमेंट किया था मैंने और उसका अमाउंट नहीं बताता, ठीक है, मैंने इन्वेस्टमेंट किया था Investment rupees question mark, ठीक है। ये अमाउंट मैं आपको नहीं बताता, राइट, लेकिन मैं आपको ये बता रहा हूँ कि जितना भी मैंने इसमें इन्वेस्टमेंट किया उसका टेन परसेंट मुझे रिटर्न मिला है और टेन परसेंट जो है वो टेन रुपीज़ है। तो क्या मुझे आप अमाउंट बता पाएंगे? जैसे कि यहाँ पे है सौ रुपये, सौ रुपये मैं आपको नहीं बताता, मैं आपको ये बताता हूँ कि टेन रुपीज़ की अर्निंग हुई है जो कि टेन परसेंट है टोटल इन्वेस्टमेंट का। तो क्या आप मुझे अमाउंट बता पाएंगे? बहुत ज़्यादा सिंपल, आप बिल्कुल बता पाएंगे। आप सिंपली क्या करेंगे, आप सिंपली क्या करेंगे, जो अर्निंग हुई है, ठीक है, आप डिवाइड बाई टेन परसेंट कर देंगे, डिवाइड बाई टेन परसेंट कर देंगे, ठीक है। मतलब कि आपको अगर कोई अमाउंट हंड्रेड परसेंट अमाउंट निकालना है तो सिंपली आप क्या करेंगे, जो भी अमाउंट है उसका जो परसेंटेज है वो डिवाइड बाई कर देंगे। मतलब कि टेन डिवाइड बाई टेन परसेंट करेंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट अमाउंट मिल जाएगी। मतलब कि जो मेन अमाउंट है जिसका टेन परसेंट करने से टेन रुपीज़ आया है वो अमाउंट मिल जाएगी हंड्रेड, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए हंड्रेड इंटू टेन परसेंट करेंगे टेन रुपीज़ आ जाएगा। मतलब कि कहीं ना कहीं मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर आपको ये अर्निंग पता है, परसेंटेज पता है, तो क्या मेन अमाउंट निकाल पाएंगे? बड़े ही आराम से निकाल पाएंगे। सिंपली आपको क्या करना है, वो अमाउंट का जो पार्ट है उसे डिवाइड बाई कर देना है उसके परसेंटेज से। अमाउंट का जो पार्ट है उसे डिवाइड बाई करना है उसके परसेंटेज से, आपको मेन अमाउंट मिल जाएगी। क्या वही केस यहाँ पे रिपीट हो रहा है? क्या यहाँ पे वही केस रिपीट हो रहा है? यहाँ पे कहीं ना कहीं ये कह रहा है कि कंपनी ने कोई इन्वेस्टमेंट किया है, इन्वेस्टमेंट का अमाउंट नहीं बता रहा है, लेकिन ये अर्निंग बता रहा है। अर्निंग क्वेश्चन के हिसाब से कह रहा है कि वो जो 2022 का जो ईपीएस है वही हमारा अर्निंग है, तो हमने इंटू करके अर्निंग निकाल लिया, मतलब कि अर्निंग क्वेश्चन में गिवन है। और कितना परसेंट है तो ये खुद क्वेश्चन के बता रहा है, ये कितना परसेंट, एटी परसेंट है, मतलब कि कहीं ना कहीं एटी परसेंट हमने अर्निंग करी है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या ये अमाउंट हम निकाल पाएंगे? क्या अमाउंट निकाल पाएंगे? बिल्कुल ये सेम केस है जो मैंने अभी अभी एक्सप्लेन किया। क्या ये सेम सेम केस है जो मैंने अभी अभी एक्सप्लेन किया? बताइए, ये वही केस है। क्या इन्वेस्टमेंट हमें यहाँ पे नहीं बता रहा, लेकिन उससे आने वाली अर्निंग और परसेंटेज बता रहा है। तो यहाँ पे देख लीजिए, इन्वेस्टमेंट नहीं बता रहा, उससे आने वाली अर्निंग बता रहा है, परसेंटेज बता रहा है। तो क्या मेन इन्वेस्टमेंट निकाल सकते हैं? आंसर इज यस, निकाल सकते हैं। Twenty three thousand six hundred amount पता है, उसका परसेंटेज हमें पता है कितना परसेंट है, एटी परसेंट, इक्विटी का एटी परसेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल इन्वेस्टमेंट आ जाएगा। टोटल इन्वेस्टमेंट कितना आएगा सर? टोटल इन्वेस्टमेंट twenty nine thousand five hundred आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम वैल्यू पुट कर देंगे, बहुत ही ज़्यादा आसान था, फिर से एक बार रिपीट करूँगा, कोई दिक्कत नहीं है। Twenty nine thousand five hundred, ठीक है, ये टोटल अमाउंट आ गया। लेकिन इसने क्वेश्चन में क्या पूछा था? क्वेश्चन में पूछा था कंपनी को यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कितना करना पड़ेगा। कंपनी को इन्वेस्टमेंट उतना ही करना पड़ता है जितना आपका रिटेन अर्निंग है। तो रिटेन अर्निंग कितना है, तो इसने क्वेश्चन में खुद कहा था रिटेन अर्निंग जो है वो फिफ्टी परसेंट है। Retain earning for the next year investment is फिफ्टी परसेंट, मतलब कि कितना अमाउंट रिटेन करके चलना पड़ेगा कंपनी को, तो फिफ्टी परसेंट रिटेन करके चलना पड़ेगा। लेकिन वो ये पूछ रहा है कि फिफ्टी परसेंट रिटेन करके चलना पड़ेगा, वो तो खुद हम बता रहे हैं, लेकिन कितना अमाउंट होगा फिफ्टी परसेंट, तो हम बता देते हैं भाई टोटल इन्वेस्टमेंट इतना है। अगर आप रिटेन अर्निंग फिफ्टी परसेंट करना चाहते हैं तो इसका फिफ्टी परसेंट करेंगे इंटू फिफ्टी परसेंट, तो हम आपको बताएंगे फोर्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड फिफ्टी आप मेंटेन करके चलिए, आपका काम हो जाएगा, ठीक है। फिर से एक बार मैं इसे रिपीट करूँगा क्वेश्चन को, ठीक है। चलिए सबसे पहले ये आपको क्वेश्चन में क्या पूछा, क्वेश्चन में पूछा कि आप वो अमाउंट निकालिए जो कंपनी को रिक्वायर्ड है कैपिटल इन्वेस्टमेंट का, ठीक है। मतलब कि कैपिटल इन्वेस्टमेंट कंपनी को कितना करना पड़ेगा वो आपको यहाँ पे बताना है शेयर्स पे, राइट। शेयर्स मतलब कि इक्विटी शेयर्स, ऑर्डिनरी शेयर्स का मतलब होता है इक्विटी शेयर्स। इक्विटी शेयर्स में कितना कैपिटल इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत पड़ेगी वो आपको सबसे पहले बताना है। अब आपको ये पूछा है कि एज्यूम करिए फिफ्टी परसेंट तो हम यहाँ पे रिटेन अर्निंग मेंटेन करके चल रहे हैं, राइट। तो रिमेनिंग अमाउंट हमारा क्या होगा, रिमेनिंग अमाउंट हमारा खुद का इन्वेस्टमेंट होगा। रिटेन अर्निंग मतलब कि हमारे पास में जो अमाउंट ऑलरेडी पड़ा रहता है, राइट, उसके अलावा हमें खुद से इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। तो हमें यहाँ पे क्या समझ आता है, ये हमारे को पूछ रहा है कि कितना हमारा खुद का इन्वेस्टमेंट रहेगा कंपनी का, मतलब कि खुद का मतलब कि कंपनी का, तो कंपनी का इन्वेस्टमेंट कितना रहेगा वो पूछ रहा है आपसे, ठीक है। तो कंपनी का इन्वेस्टमेंट कितना रहेगा, तो सीधी सी बात है कंपनी का इन्वेस्टमेंट उतना रहेगा जितना रिटेन अर्निंग नहीं है, राइट। तो रिटेन अर्निंग कितना है sir, fifty percent of the amount, investment का अमाउंट। लेकिन इन्वेस्टमेंट का अमाउंट हमें नहीं पता, उसके लिए कुछ चीज़ें ये बता रहा है कि टू थाउजेंड ट्वेंटी टू का जो अमाउंट है ईपीएस, वही आपकी अर्निंग है, ठीक है। तो हमने क्या करा, जितने शेयर्स है, ईपीएस का मतलब अर्निंग पर शेयर, तो हमें टोटल अर्निंग निकालना है तो जितने भी शेयर्स है इंटू कर देंगे। तो हमने इंटू करा तो यहाँ पे निकल के आया ट्वेंटी थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, ठीक है। और उसका हमें अर्निंग का परसेंटेज भी पता है, वेट निकाल लेंगे, वेट ही हमारा परसेंटेज है अर्निंग का एटी परसेंट, राइट। तो एटी परसेंट हमारा क्या है, अर्निंग का परसेंटेज। अब हमें अर्निंग पता है, उसका परसेंटेज पता है, तो क्या टोटल इन्वेस्टमेंट नहीं निकाल सकते? बिल्कुल निकाल सकते। Twenty three thousand six hundred divide by eighty percent करेंगे तो हमारे पास में आंसर आ जाएगा twenty nine thousand five hundred into fifty percent करेंगे तो आपको यहाँ पे रिटेन अर्निंग से लेने वाला अमाउंट मिल जाएगा, राइट। एक बार हम आईसीएम मॉड्यूल में देख लेते हैं। हम्म, देखिए यहाँ पे भी वही तरीका हमने जो करा है वही फॉलो करा है कि अगर अर्निंग टू पॉइंट थर्टी सिक्स है, ठीक है, तो यहाँ पे हमने सबसे पहले क्या करा, हमें रिटेन अर्निंग को हमने सबसे लास्ट में कंसिडर किया। इन लोगों ने पहले ही रिटेन अर्निंग फिफ्टी परसेंट कर दिया, लेकिन आंसर तो दोनों मैच ही होगा, ठीक है। लेकिन जो मैंने आपको समझा है वो आपका केस स्टडी बेस्ड था, अगर उस तरीके से याद रहता है तो बेहतर होगा कि एक केस स्टडी है कि कंपनी इन्वेस्ट कर रही है, उस पर अर्निंग इतनी हो रही है, एटी परसेंट हमारा परसेंटेज रेशियो है, ठीक है।
यहाँ पे ये सबसे पहले ही फिफ्टी परसेंट कर देता है शेयर्स का, ठीक है। शेयर्स की जो अर्निंग होती है उसका फिफ्टी परसेंट कर देता है और डिवाइड बाई एटी परसेंट करता है। हमने क्या किया, हमने यहाँ पे टोटल अर्निंग निकाली, डिवाइड बाई एटी परसेंट किया और उसके बाद फिफ्टी परसेंट किया, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों तरीके से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे सिंपली पूछा क्या है, कंपनी को कितना खुद से डालना पड़ेगा अमाउंट, तो फिफ्टी परसेंट रिटेन रिटेन अर्निंग से निकल जाता है, तो बाकी का फिफ्टी परसेंट खुद से डालना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपका आ जाएगा capital investment before issuing equity shares आपके पास में है। तो सर क्या हमने आपने जो यहाँ पे समझाया उस तरीके से लिख सकते हैं, मतलब कि फिफ्टी परसेंट यहाँ पे ना करें, राइट। सबसे पहले यहाँ पे इस तरीके से करके यहाँ पे ट्वेंटी थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड लिखे और फिर यहाँ पे डिवाइड बाई एटी परसेंट करके ट्वेंटी नाइन थाउजेंड हम टोटल अमाउंट निकाल लें, ठीक है। और फिर हम यहाँ पे दिखा दें कि इसका फिफ्टी परसेंट जो है, इसका फिफ्टी परसेंट जो है वो फोर्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड फिफ्टी है। क्या इस तरीके से भी चलेगा? आंसर इस बिल्कुल चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या बताएंगे, टोटल जो अर्निंग है, यहाँ पे टोटल जो अर्निंग है, ये रिटेन अर्निंग नहीं लिखेंगे, सिर्फ अर्निंग लिखेंगे, ठीक है। तो टोटल अर्निंग twenty three thousand six hundred है, इसका फिफ्टी परसेंट यहाँ पे करेंगे, ठीक है, तो डिवाइड बाई एटी परसेंट करेंगे तो हमारा टोटल इन्वेस्टमेंट मिलेगा, और इसका फिफ्टी परसेंट करेंगे तो कैपिटल रिक्वायरमेंट मिल जाएगी, ठीक है। तो आप जैसे मर्जी कैसे भी कर सकते हैं। आप जो है यहाँ पे सिंपली इसने पूछा है लॉजिकली क्वेश्चन, तो लॉजिकली आप जो है इसका आंसर दे सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, जैसे आपको ठीक लगे, राइट। तो ये चीज़ आपके पास में आ जाती है। इसके बाद लास्ट आपको यहाँ पे पॉइंट पूछा है, छोटा सा पॉइंट पूछा है, कहता है कि आप एक काम करिए, मार्जिनल Cost Of Capital निकाल के दीजिए। When the fund, when the fund exceeds the amount calculated in C, ठीक है, जो सी पॉइंट में आपने जो यहाँ पे अमाउंट निकाला, ठीक है, न्यू इक्विटी शेयर्स, वो अमाउंट जो है उसके हिसाब से हमने न्यू इक्विटी शेयर्स अगर इशू करे हो बीस रुपये के हिसाब से, तो हमारा मार्जिनल Cost Of Capital कितना बनेगा। बहुत ज़्यादा सिंपल है, समझिएगा। सबसे पहले आप मुझे ये बताइए कि इक्विटी शेयर्स की हमने जो पुरानी कैलकुलेशन करी, ठीक है, वो क्या है, ठीक है। पुरानी कैलकुलेशन सबसे पहले आप बताएंगे, उससे हिसाब से ही आपको यहाँ पे ये भी समझ में आ जाएगा। बहुत ज़्यादा सिंपल सी चीज़ है। देखिए सबसे पहले तो मुझे यहाँ पे ये मिटा देता हूँ सबसे पहले, ताकि आपको जो है फ्रेश दिखाई दे। यहाँ पे देखिए रेड पेन से हम यहाँ पे लिखना स्टार्ट करते हैं। देखिए ये कहता है कि हमारा न्यू शेयर जो हमने इशू किया वो ट्वेंटी रुपीज़ के हो हिसाब से होता तो हमारा क्या होता, ठीक है। तो यहाँ पे ये कह रहा है, सबसे पहले तो मुझे ये बताइए कि ये पॉइंट ना होता, हमारे पास में जो इक्विटी हमने ये कैलकुलेट करी पॉइंट नंबर ये थ्री में, ठीक है, ये कैसे कैलकुलेट करी वो सबसे पहले मुझे बताइए। तो कॉस्ट ऑफ न्यू इक्विटी कैसे निकलता है, तो यहाँ पे हमने देखा था सर ये ग्रोथ का मॉडल था और ग्रोथ के हिसाब से हमने यहाँ पे फॉर्मूला पुट करा था। तो यहाँ पे फॉर्मूला ग्रोथ का क्या रहता है, तो K E is equal to D one divide by P zero, ठीक है, और प्लस जी, यही फॉर्मूला रहता है। इसमें हमने वैल्यू पुट करी थी, डी वन कितना था, डी वन क्वेश्चन में गिवन था, डी वन हमारा वन पॉइंट वन एट था, ठीक है, जो कि हमने कैलकुलेट किया था one point one eight. P zero कितना था, पी ज़ीरो जो था वो यहाँ पे ट्वेंटी थ्री पॉइंट सिक्सटी था, twenty three point six zero. Growth हमारा टेन परसेंट था, ठीक है। अब ये क्वेश्चन में ये कह रहा है कि अगर पॉइंट सी, पॉइंट सी से रिलेटेड ये कुछ लिंक नहीं है, सिंपली ये कहना चाहता है कि न्यू इक्विटी शेयर अगर हमने इशू किए होते बीस रुपये के हिसाब से, राइट, तो हमारा यहाँ पे Cost Of Capital क्या बनता। तो बहुत ज़्यादा सिंपल है भाई, अगर बीस रुपये के हिसाब से इशू, मतलब कि ये कहता है ट्वेंटी थ्री पॉइंट सिक्सटी है ना, उसकी जगह बीस रुपये होता तो हमारा cost of capital, marginal cost of capital पूरे का पूरा पूछ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे वन पॉइंट वन एट करिए, वन एटीन करिए, ठीक है, one point one eight, one point one eight divide by twenty plus point one, तो यहाँ पे आपके पास में कितना आएगा, ज़ीरो पॉइंट वन फाइव नाइन, ठीक है। बस ये इतना पूछ रहा था, ठीक है, कोई यहाँ पे बड़ी बात नहीं है, कोई यहाँ पे छोटी बात नहीं है, सिर्फ ये सिर्फ इतना यहाँ पे पूछा जा रहा था आपसे कि यहाँ पे सिंपली ये कहता है कि पॉइंट सी, पॉइंट सी से सी किससे रिलेटेड है, पॉइंट नंबर थ्री से। क्यों? क्योंकि सी क्या कहता था सर, सी ये कहता था कि आपके पास में कैपिटल रिक्वायरमेंट कितनी है, ठीक है। तो यहाँ पे वही चीज़ कह रहा है, यहाँ पे कोई बड़ी बात नहीं है, यहाँ पे सिंपली ये इतना मतलब यहाँ पे समझने की कोशिश करिए, यहाँ पे सिंपली इतना कह रहा है कि अगर हम न्यू इक्विटी शेयर जो हमने ये इक्विटी शेयर्स आपको दिख रहे हैं, ये इक्विटी शेयर्स को हमने ट्वेंटी रुपीज़ के हिसाब से इशू किया होता तो हमारा क्या मार्जिनल Cost Of Capital बनता। तो बहुत ज़्यादा सिंपल, हमने जो कैलकुलेशन करी मार्जिनल Cost Of Capital की, यहाँ पे, यहाँ पे आपको सिंपली क्या करने के लिए कह रहा है, यहाँ पे सिंपली zero point one five nine put करने के लिए कह रहा है और पूरे का पूरा आंसर कैलकुलेट करने के लिए कह रहा है। मतलब कि सारी चीज़ें सेम रहेगी, सारी चीज़ें सेम रहेगी, बस यहाँ पे आपको जो है इतना पुट करना है। तो आइए मैं वापस से आपको जो है ये कैलकुलेट करके दिखा देता हूँ, आप खुद से कैलकुलेट करना स्टार्ट करिए। लीजिए देख लीजिए, सिर्फ और सिर्फ एक डिफरेंस था, वो है ये वाला पॉइंट, ठीक है, ये वाला पॉइंट एक डिफरेंस था। सिंपली इसने कहा कि भाई आपका जो यहाँ पे अमाउंट है twenty three point sixty market price, उसकी जगह ये ट्वेंटी थ्री पॉइंट सिक्सटी उसकी जगह ट्वेंटी रुपीज़ हो जाए तो आपको यहाँ पे क्या डिफरेंस होगा मार्जिनल Cost Of Capital में। पूरे का पूरा मार्जिनल Cost Of Capital इसने पूछ लिया है, राइट। तो सिंपली एक डिफरेंस की वजह से पूरा कैलकुलेशन वो पूछ रहा है। तो ये दस नंबर में क्वेश्चन नहीं आता, ये दस नंबर से बढ़ जाता है, ठीक है। इसमें से कुछ ना कुछ दो तीन पॉइंट हटा के आपको एग्जाम में पूछा जाता है, दस नंबर का पूछना है तो, क्योंकि ये पंद्रह नंबर तक का चला जाता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपको यहाँ पे इस तरीके से सोल्व करना है। यहाँ पे सिंपली एक ही डिफरेंस है, इसका डिफरेंस जो है वो आप यहाँ पे रिकमेंड करेंगे, ठीक है। वेट तो उतना ही रहेगा क्योंकि अमाउंट में कोई चेंज नहीं है, सिर्फ चेंज कहाँ है, Cost Of Capital में। तो सिंपली इसका इंटू करेंगे, यहाँ पे ये आंसर आएगा, इसका टोटल करेंगे मार्जिनल Cost Of Capital. तो ओल्ड और न्यू, ओल्ड का मतलब जो क्वेश्चन नंबर पहले पूछा था अगर उसके हिसाब से यहाँ पे देखा जाए तो कितना आंसर आ रहा था, आपका आंसर आ रहा था point zero point one three eight four nine five marginal cost of capital. लेकिन अगर वो thirty twenty three point six rupees जो मार्केट वैल्यू था उसे घटाकर ट्वेंटी कर दिया तो आपका मार्जिनल Cost Of Capital कितना हो गया, zero point one four five seven, right. तो यहाँ पे अगर एक बार देख ले तो यहाँ पे भी वही आंसर आ रहा होगा zero point one four five seven आपको दिख रहा है। ओके, तो इतनी सिंपल सी बात थी। देखिए क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आसान रहता है, बेशक आपका ये क्वेश्चन बड़ा हो सकता है, लेकिन कोई भी एक भी स्टूडेंट मुझे ये नहीं बताएगा कि सर ये हार्ड है। हार्ड तो बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपने प्रीवियस जो सारे फॉर्मूलाज है वो अगर देखे तो काम ख़त्म। हाँ, हो सकता है कि कुछ स्टूडेंट को ये पॉइंट, ये पॉइंट नंबर सी में थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, लेकिन ये दिक्कत वाली बात नहीं है, थोड़ा सा लॉजिक वाली बात है और ये इस पर कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट बेस्ड नहीं है, ये सिंपली नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। ये नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन है, यहाँ पे कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं अप्लाई होता, यहाँ पे सिंपली आपको यहाँ पे समझना रहता है। तो एक बार दो बार आप जो है वीडियो को देख लीजिए एक और बार, ठीक है। जो मैंने कहानी कही वो कहानी अगर आपके दिमाग में बैठ जाती है तो सेम क्वेश्चन है, ठीक है, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। और याद रहे बिल्कुल इसी तरीके का अगर एग्जाम में आएगा तो सेम ऐसा ही क्वेश्चन आएगा, ठीक है, बिल्कुल ऐसा ही क्वेश्चन आएगा। तो अगर आपकी ये कहानी दिमाग में बैठ चुकी है तो यही क्वेश्चन आएगा, सिंपली यहाँ पे परसेंटेज वगैरह चेंज करके पूछ लेते हैं, इतना जो है हार्ड नहीं करते, ठीक है। अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो बिल्कुल इसी तरीके का क्वेश्चन पूछा जाता है। कॉन्सेप्ट दिमाग में होना चाहिए, कहानी दिमाग में होनी चाहिए। कहानी कौन सी जो मैंने आपको बताई, ठीक है, ये वाली कहानी, कंपनी इन्वेस्ट कर रही है उससे अर्निंग इतनी हो रही है, राइट। तो कहानी अगर आपके दिमाग में है तो काम ख़त्म है। तो ये आपका था whole over weighted average cost of capital. एक क्वेश्चन मैंने करवाया, बाकी सारे आप होमवर्क में कर सकते हैं। ये सफिशिएंट था, मैंने आपको करवाया, ठीक है। इससे रिलेटेड ये सारे क्वेश्चन आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। या फिर आपके पास कोई और बुक है तो उस बुक से क्वेश्चन कर सकते हैं, सारे क्वेश्चन आपसे हो जाएंगे। हाँ, अब मैं आपको यहाँ पे कुछ दो तीन क्वेश्चन करवाऊँगा खुद से, ठीक है। ये फोर्थ नंबर का क्वेश्चन करवाया जाएगा और ये बिफोर आफ्टर वाला कहाँ गया, ये रहा, ये क्वेश्चन मैं करवाऊँगा। और ये सेवन नंबर का कुछ न्यू एडेड क्वेश्चन है तो ये मैं करवाऊँगा। टोटल तीन क्वेश्चन मैं करवाऊँगा आपको, ठीक है। बाकी सारे क्वेश्चन आपको खुद को करना है। और ये तीन क्वेश्चन आई थिंक यूट्यूब पे डायरेक्टली अवेलेबल नहीं होगा, ये मेंबर्स जो यूट्यूब चैनल पे जो मेंबर्स हैं उनके लिए ये वीडियो अवेलेबल होगा, ठीक है। और हाँ, नेक्स्ट आप वीडियो में ये तीन क्वेश्चन तो करवाए जाएंगे और वाई टी एम मेथड जो आपकी है, ठीक है, वाई टी एम मेथड जो है वो आपकी यहाँ पे कवर करवाई जाएगी, राइट, वाई टी एम मेथड।
तो वाई टी एम मेथड भी आपको नेक्स्ट वीडियो में कवर करवाई जाएगी, जो वीडियो आपको फ्रीली अवेलेबल नहीं होगा, मेंबर्स के लिए अवेलेबल होगा, ठीक है। और वाई टी एम मेथड जो स्टूडेंट यहाँ पे मेंबर्स नहीं है उनको भी घबराने वाली बात नहीं है। वो ma'am Y T M method जो है वो आई आर आर मेथड है, और आई आर आर मेथड आपका जो है इन्वेस्टमेंट डिसीजन नाम के चैप्टर में कवर किया जाएगा। वहाँ पे आप पढ़ लेंगे तो Y Y T M method से जितने भी क्वेश्चन आप बाद में सोल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो जो स्टूडेंट मेंबर्स नहीं है वो मेंबरशिप ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और जो मेंबरशिप नहीं लेना चाहते तो थोड़ा सा रुक जाइए। जो वाई टी एम मेथड से रिलेटेड जो क्वेश्चन है, ठीक है, वाई टी एम रिलेटेड से रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन आप जो है अभी रोक के रखिए। जब हम इन्वेस्टमेंट डिसीजन पढ़ेंगे उसके बाद आप ये कर सकते हैं। और अगर आपने मेंबरशिप ले रखी है तो अभी आपका ये वीडियो लेक्चर इसके बाद अपलोड यहाँ पे अपलोडेड होगा, आप उसे देख के कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन भी मैं आपको करवाऊंगा, ठीक है। ये आपका सेवनटीन वाई टी एम मेथड वाला, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में क्या करवाया जाएगा, नेक्स्ट वीडियो में आपका जो है आ, सबसे पहले तो वो प्रैक्टिकल के जो तीन क्वेश्चन का है वो करवाऊंगा, फिर वाई टी एम मेथड भी आपका डिस्कस करवाऊंगा, और फिर ये क्वेश्चन नंबर सेवनटीन जो है ये करवाऊंगा, ठीक है। लेकिन ये वीडियो कहाँ पे रहेगा, मेंबर्स के पास, ठीक है। तो इतना सा थोड़ा सा ध्यान रखें। और मेंबरशिप हमने कुछ ज़्यादा नहीं रखी है, जो अगर ज्वाइन करना चाहे तो कर सकते हैं आप, ठीक है। Thank you so much.